चलिया, फाइनली सभी लोग को नमशकार, डबल नमशकार, ऐसा बोलते हैं सबर कफल, तो लेट सो ये सूपर मिठाओ, ठीक है, तो वे अगें थैंक्फुल तो नागेंदर सर, लास्ट मिनिट फायर फाइटिंग करके, okay, so there was a technical glitch, वो technical glitch अब दूर हो चुका है, now, plan is, हम लोग, मैंने 250 questions select, पूरे question banks है, तो वो questions complete करना, ये हमारा पहला target रहेगा, अब वो हम कितने जल्दी करते हैं, that depends हम लोग, आप और मैं, दोनों, ये combination कितना smoothly, कितना अच्छे से चलता है, अगर वो 250 questions भी खतम हो गए, और हमारे पास समय बचता है, then I will add further questions, मैं और questions आड करूँगा, और हम लोग कोशिश करेंगे, जितना समय हमारे पास है, वो maximum हम लोग अच्छे से यूज करें, क्योंकि जो ठीक नहीं होना था, वो तो हो गया पहली, ओके, so we are going to start with standards on alleting, मेरा ऐसा rough plan थाई है, यह हम लोग ने batch बहुत ही short notice में announce किया, बच्चों से interaction, sir question bank में बहुत मज़ा आ रहा है, सब कुछ बहुत बढ़िया है, questions भी करवा दो, तो हम लोग ने बहुत research करके पहले 150 questions निकाले, हमारे पास 4000 questions का database है, Excel में, वहां से हमने private table लगा कर 7 plus repetitions कौन से है, मतलब जो MTP, RTP सब में, साथ या उससे बार आ चुके है, पहले वो questions अड़ किये, फिर हमारा analysis यह बोलता है कि, पिछले जो 4 MTP, RTP है, वहां से बहुत सारा पूछते हैं, वो questions अड़ किये, चार attempt के MTP, RTP काफी होते हैं, हर attempt के 1 RTP, हर attempt के 2 MTP, लेकिन questions ज्यादा हो गए, फिर import का मतलब क्या है, फिर हम लोगों ने, पिछले 4 exam में जो questions आया है, वे लुक अप लगा कर हो माइनस किये, तो हमने scientifically एकदम, statistically और आप लोग समद सकते हैं, because you guys play on Excel day and day out, correct, जो लोग audit करते होंगे ज्यादा, वो लोग खेलते ही होंगे, तो ऐसा करके हम लोगों ने 150 most important questions निकाले, वो भी हमको पिछले बार जो 100 questions थे, वो काफी popular हुए, उसमें से काफी exam में आया भी, तो वो 150 questions, फिर मैंने और 100 add किये, कि मुझे ऐसा लगा कि हम 250 कर पाएंगे, अब अगर हमारे पास समय बचा, तो और हम उसमें चीजे add करते जाएंगे, class में पहले मैं जो basic concept हो तो बताऊंगे ही, कुछ basic concept लगेंगे, तभी मैं किस पर जा पाऊंगे, questions पर जा पाऊंगे, तो वो थोड़ा तो हम लोग बताएंगे, और एक basic concept जो पढ़ चुके उनको पता है, सबसे important हो, fast एकड़म लोग देखेंगे, core audit process, fast एकड़म उसके जो important चीजे हो हम लोग देखेंगे, आपके जो notes है, आपके पास में question bank भी है, और question bank के साथ साथ में, आपके पास में notes भी है, तीन दिन में से सवा दिन मैंने सोचा है standards on auditing के लिए, एक दिन मैंने सोचा है chapters के लिए, for chapters, और फिर उसके पाद three-fourth day, ठीक है, 75% मैंने सोचा है professional ethics और company audit के लिए, जो generally बच्चों का अच्छा होता, generally, ठीक है, अब आप यहाँ पे जितने भी concept सुने, अगर आपको लगा है मुझे आता है, बहुत बढ़िया, revision हो गई, done, mark कर लिया मैंने, ठीक है, अगर आपको ऐसा लगा, यह मुझे नहीं आता है, तो दुग नहीं खुशी होनी चीए, बहुत बढ़िया, ठीक है, कि नहीं चीज पाद चलगी, चलो exam के पहले पता चली, तो आइधर ways, you are supposed to think positive, आइधर ways, क्योंकि बच्चे नहीं तो कुछ नहीं बला, यह नहीं आता, पता नहीं क्या-क्या नहीं आता, ऐसी सोच के भी होते हैं, तो positive सोच रखेंगे, तो पूरे session में मजा आएगा, और फड़ा-फड़े time निकल जाएगा, ठीक है, चली, let's see, so we start with, we start with core audit process, हम लोग ने standards on auditing, standards on auditing का research करके, audit essay होना चाहिए, as per essays, audit कैसे होना चाहिए, as per essays, वो हम लोगों ने एक process बनाया है, और यह बहुत important है, अगर यह concept अगर हमको अच्छे से पता चल जाए, if we know this properly, तो standards on auditing का बहतरी बेस बन जाता है, और वो फिर आसानी से चीजे समझने लगती है, तो audit का flow कैसे होता है, audit का flow ऐसा है, सबसे पहले आप सबको पता है कि we cannot go and solicit the client, हम खुछ solicit कर नहीं सकते, we cannot solicit, तो client आता और audit offer करता है, तो आपको imagine करना है CA का office है, CA का office है वहाँ पर, और client आता है, client comes, और बोलता है मुझे audit करवाना है, he offers audit, audit offer करता है, जैसी offer करता है, तो reception के उपर, reception के उपर, जो बंदा बैठा है, वह पूछता है, sir आप audit करवाना चाहते हो, कुछ basic conditions है, कुछ क्या है, basic condition है, precondition fulfill करनी पड़ेगी, कुछ basic conditions, बोले बताईए क्या precondition है, बोले simple सी दो condition है, correct, बोले आसान सी दो condition है, बोले कौन सी दो condition है, बोले number one, ठीक है, now, बोले basic precondition क्या है, बोले number one, accounting आपको करनी पड़ेगी, बोले यहाँ मेरे पास पुरी account stream है, मेरे company पुरी account stream है, financial reporting हम करेंगे, account financial statements हम बनाएंगे, बोले बहुत बढ़ी है, पुरी जिम्मेदारी आपको उठाने, बोले उठा लेंगे, दूसरा, accounting करने के लिए जो base ही होता है, दूसरा बोलते है, financial reporting framework, इंडिया में financial reporting framework में तीन चीज़ आती है, AS, India, अगर AS या फिर इंडिया, दूसरा guidance तो तीसरा schedule 3, यह तीन चीज़े मिला कर बन जाता है, financial reporting framework, हर देश में अपना framework है, और framework के components होते है, इंडिया में तीन चीज़े जन्दली उसमें जाती है, बोले क्या यूज़ करता है, बोले AS, यूज़ करता है, बहुत बढ़िया, acceptable financial reporting framework है, क्या है सब, acceptable financial reporting framework, बोले done, बोले बहुत बढ़िया, ठीक है, बोले आब अब अंदर जाईए, quickly हम क्या discuss कर रहे है, बोले करता है, तो reception में बन्दा पूछता है, क्या फुल्फिल कर रहे हूँ, precondition, उसमें पहला, क्या बनाओगे, financial statement, यू जो framework डागा, वो कैसा मच्छे, acceptable, बोले चलो done, अंदर जा रहा है, दर्वाजा खोल रहा है, cabin का, बोले आपको सर से मिलना है, जैसी दर्वाजा खोलता है, उसको पूछते है, अरे सर कोई restrictions तो ही डालोगे, कोई restrictions नहीं दालोगा, there will not be any limitation on scope, अच्छा ठीक है, done, फिर अंदर जाएए, अंदर जाते हैं, बोस के सामने है, आपको समझने हैं, आप बेठें, आप उससे बात कर रहे है, बोले देखिए साब, कोई भी assignment हम लोग आग बंद करके accept नहीं करते हैं, हमको पहले perform करना पड़ता है, P.E.A, क्या करना पड़ता है साब, P.E.A, preliminary engagement activities, engagement को accept करने के पहले कुछ preliminary चीज़े देखनी होगी, preliminary engagement activities, बोले क्या करना होगा उसमें, बोले आसान है, बोले देखिए ये लिजे 10 पेज का form, 10 पेज का form लिजे, इसमें company की history, company के current status, company के product, competitors, सब कुछ लिख कर दे दीजे, मेरी टीम इसको अच्छे से पड़ेगी, Google सर्च करेगी, market में पूछेंगे, ठीक है, फ्रैंक लिए आपको बता रहो, market में पूछेंगे आपका reputation कैसा है, आपकी integrity कैसी है, हमारे पास competence है कि audit करने के लिए, दो सबसे important चीज़ है, audit is a collaborative activity, collaborative activity, साब वो information देगा, हम चेक करेंगे, तब जाके audit होगा, सिर्फ एकांत में isolation में बैटके नहीं कर सकता हमें, इसलिए बंदा भरो से मन चाहिए, इसलिए उसकी integrity, साब आपकी integrity चेक होगी, और दूसरा, क्या मुझे आपके business का, इन सब चीज़ों का, मेरे पास competence है क्या, मेरे पास competence है क्या, वो मैं देखूंगा, बोले ठीक है done, यह 10 पेज लीजे, तो 10 पेज लेके, हम सोचेंगे, नया assignment है, तो accept करना की नहीं करना, पुराना assignment है तो, continue करना की नहीं करना, ठीक है, सब हम लोग, दो दिन पहले आप information देखे कहे थे, आप आये, बहुत बढ़िया, market में आपका reputation बहुत अच्छा है, integrity है आपके साथ में, और हमारे पास competence भी है, हम audit करने के लिए तयार है, अभी सोच लो, ethical रहने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या बोला सब, ethical रहने के लिए क्या करना होगा, मेरे office में बोले, आपके चार relative काम करते है, मुझे पता है कि problem हो सकता है, तो मैं चार relative को आपके assignment से हमेशा दूर रखूँगा, ठीक है बोले done, आप रखे मुझे कोई problem नहीं है, चलिए, assignment accept करना है, पहला decision हो गया, ethical रहने के लिए क्या steps उठाने होंगे, वो भी हो गया, ethical independence के लिए, अब हम sign करते engagement letter, क्या sign होगा साब, engagement letter, done, मैं आपका assignment कर रहा हूँ, ये initial phase हो जाता है खतम, कौन सा phase, initial phase, let's freeze, सबसे पहले कौन है, client है, क्या उसने क्या offer किया, audit offer किया, reception पर क्या बोला, pre condition, कितनी प्री condition है, दो, पहला, financial statements आप बनाओगे, FRF कैसा आच्छे, acceptable, बंदा अंदर जा रहा था, उसको क्या बूचा, limitation on scope तो नहीं है, अब बैढ़ गया है, बोले मैं क्या perform करूँगा, preliminary engagement activity, पहले सोचूँगा, accept करना है कि नहीं करना है, continue करना है कि नहीं करना है, जब positive मिला, तो फिर सोचूँगा, क्या करना पड़ेगा, to remain ethical and independent, और क्या sign कि हमने, engagement letter, बोले done, तो as per standards on auditing, systematically इस तरीके से audit होना चाहिए, that is the initial phase, that is the initial phase, मैं आपको बता दू, unfortunately, ठीक है, कितने लोगों नहीं हाँ पर सब बहुत बहुत दिल लगा कर audit किया, प्रेक्टिकल लाइफ में, ठीक है, बहुत ज़्यादा audit का काम किया है, okay, be careful, chances है कि आपको कम मार्क्स मिले है, सही बता रहा हूँ, because, you go and write what you have seen, that is a human behavior, that is how our memory works, unfortunately, you get marks for what is there in standards on auditing, what is given in this notes and question bank, यह आप लिखेंगे, तो marks आपको मिलेंगे, I have seen many people, listed company का audit lead करते है, उनके नीचे 25 लोग काम कर रहा है, और 22 लोग कर रहा है, I have seen that, तो इसले मा आपको बता रहा हूँ, आप answer आपके practical experience से निकाल कर मत लाईए, आपने क्या पढ़ा है, किताबों में क्या लिखा है, वहां से answer निकाल कर लाईए, आपका जो information source है, that should not be your practical experience, unfortunately, your information source should be, what you have studied before, वह आपका source होना चाहिए, अगर आप ये information source use करेंगे, तो आप भाहतरीन करेंगे, अच्छा करेंगे, initial phase खतम हुआ, अब आगे सुनिए, initial phase खतम हो गया, सर हम आपका audit कर रहा है, done, सबसे पहला काम audit में क्या करते हैं हम लोग, planning, we go for planning, सिर्फ फ्लो समझी है अभी, ऐसे नंबर और नंबर पर ध्यान मत दीजिए, planning में सबसे पहले हम लोग, broad guidelines की audit कैसे करना है, क्या करना चाहिए और क्या करना नहीं चाहिए, broad guidelines, चारपाच पेज का document बनेगा, क्या हम लोग यहां पर automated checking पर ज्यादा भरोसा करने वाले है, या फिर हम लोग manual checking पर ज्यादा भरोसा करने वाले है, that is audit strategy, हम लोग quarterly जाने वाले है, कि साल खतम होने के बाद जाने वाले है, that is audit strategy, तो audit strategy बनेगी, फिर detail step-by-step instruction की हर area में audit कैसे होगा, step-by-step instruction, पूरी checklist, that will be called audit plan, correct, उसको audit plan बुला जाएगा, now, इसको update करेंगे हम लोग समय समय पर regularly, as we get new information, as we get new information, जैसे से, office में बात कर लेंगे, teacher, as we get more information, we will keep revising, salary में हमको दो fraud मिले, low risk area समझते थे उसको, बर्सो से एक fraud नि मिलता था, immediately strategy change, salary check करने के लिए, first year article को बोला था, वो भी दो दिन दिये थे, change, first year article के साथ में, दो senior काम करेंगे, दो हफते हो जाएगे वो, immediately strategy change होगी, क्योंकि हमको audit करते हैं, वक्त उसमें क्या मिला वहाप है, fraud मिला, now the most important thing, quickly, audit में सबसे पहले क्या किया सब, audit शुरू क्या सबसे पहले क्या क्या, audit, planning, planning में सबसे पहले क्या क्या, strategy, strategy को बनाया, plan, उसको समय से पहले क्या क्या, update, now comes the most important thing, जिसके वाज़ से बच्चों को दिक्कत जाती है, सबसे बड़े important चीज, plan बाने के बाद हम मैदान में उतरते है, client place पर जाते है, हमारे यहां से भी शुरू करते है, फिर client place पर आते है, and we go for, we collect information, we collect information and obtain understanding of the client and its environment, including internal control, system, ठीक है, इस step को क्या बोलते है, इसको बोलते है, risk assessment, अगली बार यह technical word कही पर भी आये, it simply means collecting information, obtaining understanding for risk, ठीक है, for risk, जब जानकारी को इखटा किया जाता है, ताकि इस जानकारी की मदद से, मैं आगे जाके risk पता कर सकू, उसको बोलते है, risk assessment procedure, एक parallel example लेता हूँ, suppose हमने बोला, यहां से हम लोग बाई की उपर लदाग जाएंगे, ठीक है, we go to Ladakh, और अब जाना या, हमने सोचा, लेकिन हमको यह भी देखना पड़ेगा, what are the challenges we are going to face, yes, no, तो हम लोग क्या करेंगे, we will go and collect information, articles पड़ेंगे, articles पड़ेंगे, जो लोग पहले गए, वहां से articles पड़ेंगे, कि भई क्या क्या problems आ सकते हैं, क्या क्या चीज़े होती है, Google Maps देखेंगे, Royal Infilt से जारे तो उसके कहां कहां पर गराज आएंगे, बिच्ने वो देखेंगे, हमारा कोई दोस गया, उससे बात करेंगे, what are you doing, collecting information, obtaining, understanding, so that you can find out, risk ताकि आप risk पता कर सके, तो जो जानकारी आप इखटा करते हो, ताकि आप risk पता कर सके, उसको मुलते हैं, risk assessment procedure, अब आपको बताता हूँ, risk assessment procedure, कैसे जानकारी इखटा करना, company की जानकारी कैसे इखटा करना, और क्या जानकारी इखटा करना है, कौन से ऐसे में दिया है, 315, यह लिखा हुआ है कौन से ऐसे में, ऐसे 315, लेकिन 315 में लिखा है, जनरल क्या information इखटा करना, कौन सी information, जनरल, मजा तब आता है बच्चों को, सर, यह risk assessment फिर आ गया 540 में, और वहाँ पर 315 भी लिखा है, 550 में फिर आ गया, 560 में फिर आ गया यह क्या हो रहा है, तो वहाँ पर समझा है 540 में, what specific information should be collected about estimates, 550 में बता है, what specific information should be collected about related parties, 560 में बता है, what specific information should be collected about subsequent events, और वहाँ कैसे लिखते हैं, 540 में कैसे लिखेंगे, जब आप company की general information इखटा कर रहे हो, you are understanding entity and its environment as per SA 315, वो करते वक्त, आप SA 540 के हिसाब से यह भी information collect कर लीजिए, इसलिए बार बार सभी standards में किसका reference है, 315 का, कि general information collect करते हुए, यह specific भी ले लो थोड़ी सी, general information collect करते हुए, 570 में going concern की भी जानकरी ले लो, इसलिए बार बार तो आप ध्यान रखना, general information कैसे लेना collect करना और कौनसी collect करना, कौनसे ऐसे में, 315, specific area related information कहां से collect करना, वो कहां लिखा है, specific standard में, अब इसमें आपको doubt होना नहीं चाहिए, इसके बाद अगला step आता है, अब English में और आदे से यादा problem audit में है, बिकास आप अंग्रे जी, English is a funny language, अभी यहां पे word हुआ, risk assessment procedure, अगला word है, identifying and assessing risk, English में आपको ऐसा लएगा, दोनों का मतलब सेम है, लेकिन standards on auditing में, दोनों का मतलब अलग है, अब यहां पे आएगा आपका step number two, and that step number two is identifying and assessing risk, अब यह सोचना, what can go wrong, that is called identifying, that is called identifying risk, what can go wrong, उसको assess करना, कि वो छोटी रिस्क है, कि वो बाडी रिस्क है, that is assessing risk, और अब सबसे बहतरी रिस्क, फिर यह देखना, is it a financial statement level risk, or whether it is a assertion level risk, that is also part of assessing risk, उसका मतलब में सम्झाता हूँ, ठीक है, quickly step number, जानकारी खटा करना, that is, that जानकारी खटा करना, that is, risk assessment procedure, पिर सोचना, what can go wrong, that is, identifying risk, और कौंसे लेवल पे गलती रिस्क, that is assessing risk, now let's discuss this beautiful world, this beautiful world, यह अपने आपने, word, financial statement level, माइक भी बोला, मुझे भी problem ऐसे, financial statement level versus assertion level, now this word is repeated so many times, ठीक है, मतलब अगर जाप किया जाए, तो ठीक है, सबसे जादा, जैसे स्वाहा होता है, क्या बात है, बहुत बढ़ी है, जोगे चक्या माई बैस सर, अच्छे रिड़े, ठीक है, सुर लगा हुआ है सर का, now, जैसे स्वाहा बोलते हम लोग, वैसा यह word audit मे आता है, कौन सा, assertion, now listen, if it's very simple thing, let me do, Assertion का simple सा मतलब बता English में, to assert something, to say something, yes, no, अब ध्यान दे सो, Financial statements में जितनी जानकारी दिये, all the information which is given in financial statement, वो information management हमको दे रहा है, ठीक है, all the information which is given in financial statements, that is called as assertion, एकदम simple words में, जितनी भी जानकारी financial statements में दी है, that is called as assertion, क्योंकि management में दी है, उसको बोलते है, management assertion, अब ध्यान सुनिये, जो जानकारी साफ साफ directly लिखियो, यह sentence by sentence, that is called as explicit assertion, that is called as explicit assertion, तब उन्हें बोला है, fixed asset 500 crore, that is a explicit assertion, we are using WDV method to depreciate fixed asset, that is explicit assertion, जो बाते लिखी है, डिरेक्टी लिखियो हुई है, उसको explicit assertion बोलते, उसको और समझाने की जरुरत नहीं है, लेकिन कुछ बाते ऐसी है, which are understood, which are assumed, ठीक है, उसको हम बोलते है, implicit assertion, जो बाते लिखी नहीं है, लेकिन जनरी लोग assume कर लेते है, जनरी लोग मान लेते है, उसको हमने क्या नाम दिया सब, implicit assertion, now listen, ज्reesति एंको हमने का जोलते है, त लुट समझाने क्यांगे इसक्षाः झामेंदे सब, कर दो कर दो कर दो अब आपके पास में जो कोशन बैंक है उस पर आप आईए कॉंसेप्ट नंबर 33 और किसी के पाद अभी जो नया सेट है पेज नंबर 39 पुराना सेट है तो कॉंसेप्ट नंबर 33 आप देखिए वॉल्यूम वन ठीक है पॉर ऐसा कोई है जो रजिस्टर है लेकिन इनको नोट्स नहीं मिले रजिस्टर है आप लोग चारो ठीक है तो चारो सेट देदीजे उनको मैंने बहुत सब्जेक्ट तो प्लीस सर यह गलत क्या आपने देते ही नहीं ठीक है देदीजे मैं आपके लिए मंगवा तो हो सेट्स मंगवा रहूं और एक चला गया दूसरा कोई बात अरे सर आप कोई बात नहीं सर वो तो तो फाइन ठीक है और दो सेट थे देजे कोई बात नहीं सर और एक सेट चारो देदीए तीनी थे तीनी थे अलफ यूर रिजिस्टर साय रिजिस्टर है क्या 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 नाम चेक कर लिजे मांक करिया चारो के क्राइब क्या चारो के तूक्य का मग कर लिजिया ने यहीं थीक है और अचारो नुट अश्रिए इनका पंडी यू पंडीग को आगे और यू आँ दिखिये, okay, ध्यान देंगे, तो जितनी भी जानकारी दिया, financial statement, that is, रे, जद इस, assertion, जितनी भी जानकारी management ने financial statements के अंदर दिया, that is, assertion, जो साफ साफ लिखिये, that is, explicit assertion, जो लिखिय नहीं, लेकिन generally, सभी लोग assume कर लेते है, it is implied, that is called, implicit assertion, अगर आप ध्यान से financial statements को observe करेंगे, ध्यान से financial statements को अगर आप observe करेंगे, तो तीन तरह का data उसको TBD बोलते है, transactions, balances and disclosures, transaction दो तरह के ऊसकते है, income, expenses, or cash inflows or outflows, yes, no, balances, assets or liabilities, or disclosures, that is, notes to accounts, is notes to accounts, बताएए data किते हैं तरह का, team, काउन सा, TBD, transactions, balances and disclosures, नहाँ देखिये, सबसे पहले, balance, अगर मैं बोलता हूँ कि, 100 crore का land and building है, क्या है सब, 100 crore का land and building, 100 crore का land and building है, ठीक है, अगर लिखा है तो it is understood, it is understood, it is implied, people assume, लिखा है मतलब असली होगा, yes, no, मतलब यह असली होगा, असली होगा, मतलब इस इंपलाइट, इस्स, it exists, so existence is one assertion, existence is one assertion, number one पर लिखा है, और वो numbering, जो भी numbering आपको दिखे है, इसलिए मैंने message भी करवाया था, जो numbering दिखे, वो numbering आप करते जाएए साथ साथ में, correct, notes का इनका problem है, देखते हैं, उसको कैसे रिजॉल करना है, फिर, अब अगर लिखा है, मतलब सब कुछ कवरड है, एक भी फ्लाइट, एक भी स्केर फूट, छूटा नहीं होगा, छूटा नहीं होगा, लेक, आपको अगर लिखा है, जो लिखा है, प्राक्टिकल में होगा, लिखा है, लिखा है, मतलब सब कुछ कवरड है, कुछ भी छूटा नहीं है, लिखा है, दो अलग चीज़े हैं, दोनों को चेक करने का तरीका भी अलग है, फिर, अमाउंट सही होगा, कास्ट माइनस डेप्रीशेशन एक दम सही निकाल होगा, अमाउंट सही होगा, उसको बलते हैं, वैलिएशन, अगर मेरे बैलेंशीट में लिखा है न, तो मैं इसका अस्त भी मालिक होगा, राइट सायन, अबिलिगेशन, ऐसेट के लिए राइट, आसेट के लिए राइट, और लिपी टे के लिए अगलि बार जियान, उखे चार असर्चन होने हैं, पने चेर, रियलिटी में होगा, या जुछ भी छूटा है, अमाउट सही है, या अलिप लुट्क है, और इसके म वैसे ही बिलकुल, और मैं आपको बता रहा हूँ, याद रखने का ठीक है, जो words, जो flow, जो बोलने का तरीका मैं यूज करूँ, आपको आख बंद करके वैसा ही करना है, आपको समझ में आएगा, अगर मैं बोलू कि यहाँ पे, सेल्स हजार करोड है, कितने सब? हजार करोड, ये भी असली हुंगे ट्रांजक्शन के लिए, word change होड़ता है, असे लाइबली के लिए असली के लिए कौन सा बढ़ता है, existence, ट्रांजक्शन के लिए word है, औकरंस, यहाँ पर भी कुछ भी छूटा नहीं, उसके लिए word है, completeness, amount सही अफ़ गया, वहाँ था, valuation, यहाँ है, accuracy, वहाँ पे एक special था, rights and obligation, यहाँ पे दो special है, classification and cut-off, classification and cut-off, ठीक है, आप यहाँ बैठ सकते हैं, देखिए, सकते हैं, classification and cut-off, now, classification मतलब क्या है, that is capital versus revenue, capital versus सही होना चाहिए, revenue में अलगलग departments साते है, वह सही होना चाहिए, department में अलगलग cost centers आते है, वह सही होना चाहिए, that is called classification, capital versus revenue, revenue में department, department में और जाके, cost center, that is classification and then we have cut-off, cut-off मतलब, because transactions happen continuously, इस साल के transaction, अगले साल नी जाने चाहिए, अगले साल के, इस साल नी जाने चाहिए, that is cut-off, let's please, sales 1000 करोट दिख रहा है, सही में असली है, that is occurrence, चुटे नहीं है, completeness, amount सही है, accuracy, special, classification and cut-off, दोनों को जोड़ देंगे, तो disclosure की assertion बनते है, disclosure suppose लिखा है, कि आपका lease rent, lease rent of next 5 years is, lease rent for next 5 years is 20 crores, कितना है सब, 20 crore, 20 crore का आपका lease rent है, 20 crore का lease rent है, लिखा है मतलब असली होगा, यहाँ पे वो word यूज़ करते है, occurrence, rights and obligation भी यूज़ करते है, standards में इसका rights and obligation का मतलब है, it belongs to company, अगर उनके notes to accounts में लिखा है, मतलब it belongs to company, पहला assertion, occurrence, rights and obligation, लिखा है मतलब असली होगा, असली के लिए word यूज़ किया है, occurrence, तंपनी का ही होगा, rights and obligation, फिर amounts है, word यूज़ किया है, accuracy and, valuation, कुछ भी छूटा नहीं है, word यूज़ किया है, कौन सा, completeness, और एक खास बात है, स्पेशल यहाँ पर भी है, notes to accounts होते क्यों है, लोग को understanding देने के लिए, इतने अच्छे से लिखा है, there is a proper classification and proper understanding to users, quickly, लिखा है मतलब असली होगा, क्या है है यहाँ पर, occurrence, rights and obligation, amounts है है, accuracy and valuation, कुछ भी छूटा नहीं है, completeness, और special क्या है, classification and understanding, तो standards बनाने वालों का कहना है, हमको लाखोड transactions चेक करने हैं और time है इतनू सा, अगर इसमें गधे जैसे काम करके नहीं चलेगा, कि मैं बोलू कि साब, मैं ना हर चीज़ चेक कर लेता हूँ, that is foolishness, आप volume को manage नहीं कर पाऊगे, तो आपको हतोड़ा मारने से पहले बहुत ज्यादा सोचना पड़ेगा कि हतोड़ा मारना कहा है, standards and auditing believes that you need proper planning and strategy and you need to hit bulls आई, इसने बोले बोले हैं रुको, एकड़ मैदान में उतर के checking करना शुरू मत करो, पहले identify risk, whether it is at financial statement level or whether it is assertion, अब सुनियों, अगर circumstances ऐसे हैं, अगर circumstances ऐसे हैं कि कही पर भी गलती हो सकती है, that is a financial statement level risk, और अगर circumstances ऐसे हैं कि मुझे पता है, इस financial item के इस particular point पे problem हो सकता है, that is a assertion level risk, अब मैं example दे रहा हूँ, वापस आप लोग आ जाईए, आपके coroid process पे, risk को बाटना पड़ेगा दो लेवल पे, यहाँ पे, financial statement level और assertion level, example देरो सुनिये, बहुत standard example है, मैं example जनली same रखता हूँ for consistency, हम लोग company की जानकरी लेने के लिए इखटा हम लोग करने के लिए गये और हमको पता चला, step number one में जानकर इखटा करे थे कि economy में downfall है, economy क्या है, downfall, economy में downfall है और आपके पूरे industry में downfall है, हमने immediately उसको पूछा, फिशले बार मंदिक कब आई थी, बोले 7 साल पहले, 7 साल पहले, क्या हुआ था तब, बोले 7 साल पहले जब ऐसा हुआ था, तो बोले हमारे dators ने पैसे डुबाय थे, अच्छा, और क्या हुआ था, हमारा stock obsolete हो गया था, यह जानकारी हमने इखटा थी, step number two में हम लोगों ने सोचा, identifying what can go wrong, अच्छा और एक जानकारी मिली, पहले industry की जानकारी थी, और एक जानकारी हमको मिली, August के मैने में हम लोगों ने हमारा software change किया, new software हम लोगों लेकिया है, first of August से, ठीक है, अब हमने सोचा what can go wrong, मंदी चाही थी तो तब आपका data or stock में problem था, किसे माम था, data or stock में, data पैसा दुबा सकता है भयंकर loss हो सकता है, मतलब आपका provision for doubtful date कम पढ़ सकता है, मतलब हो सकता है कि जितने data दिख रहे हो उतने वसूल, ना हो, मतलब data के value में problem है, किसे नापले में साब, value में, तो किसे नापले में, valuation, अच्छा, second step में सोचो, identifying what can go wrong, तो बोले data में गलती हो सकती है, data का amount गलत हो सकता है, that can go wrong, और क्या हो सकता है, inventory obsolete हो सकती है, inventory बिकेगी नहीं, मतलब inventory over value दिख सकती है, inventory is over valued, वापर उसके किस में problem है, valuation में, are you getting this point, yes, no, फिर software change क्या, aray software change क्या है, migration of data from old software to new software, किधर भी कोई भी balance गलत हो सकता है, हमारे जो लोग है वो ट्रेंड नहीं है, they are not trained properly for the new software, पहले मैंने में कोई भी entry गलत कर सकते हो लोग, कही पर भी गलती हो सकता है, that is a financial statement level risk, that is a financial statement level risk, इनका software बहुत बुख़वर बहुत बहुत बखे रहा हो सकते हैं, are you getting this point? now listen, अब हमने जानका रिक्टए की अब step number three, आप सोचिये what can go wrong, कही पर भी गलती हो सकती है, software change होने के वज़े से, कही पर भी गलती हो सकता है, कौन सी रिस्क है, जैसे management की नियत खराब है कही से भी पैसे की चोरी कर सकते है, कौन से रिसक है? Financial statement level risk. इनका software बहुत बेकार है, outdated है, बहुत बार crash होता है, कोई भी इंटी delete हो सकती है, कौन से रिसक है? Financial statement level risk. इनके IT controls भी कैं, hacking हो सकती है, कोई भी कुछ delete कर सकता है, कौन से रिसक है? Financial statement level risk, now, दूसरा, जब मुझे पता है particular, मुझे पता है data के amount में गलती हो सकती है, that is a assertion level risk, inventory के amount में गलती हो सकती है, that is a assertion level risk, ऐसा करना बहुत जरूरी है, पुरे standards on auditing को बनाने का एक ही objective जो आपको समझना है, जैसे tax बनाया है, उसका एक ही objective है, government को जादा पैसा चाहिए Yes, No, वैसे standards on auditing को बनाया गया, कि भई हजारों लाखों transactions को check कैसे करना efficiently and effectively, efficiently and effectively, इसलिए risk को दो बातना जलूरी है, अब जो financial statement level risk है, जो financial statement level risk है, finally यहाँ पे step number four, हम overall response देंगे, सर यह overall response क्या होता है, what do you mean by this overall response, अरे overall response तो बहुती simple चीज़ है, ठीक है, overall response, मुझे नहीं पता exactly कहाँ पे गल्ती होने वाली है, आप पुरे team को strong करो, पुरे team को strong करो, बुले कैसे strong करो पुरे team को, एक काम करो, proportion of seniors बढ़ा दो, experts को include करो, team strong, सब को लाइन से खड़ा करो, professional skepticism करो, professional skepticism मतलब खुद का alertness level बढ़ा दो, और एक काम करो, surprise checks करो, पुरे इस में क्या करेंगे हम लोग, surprise check, आखरी एक काम करो, supervision हपते में एक बार होता था, दो बार कर दो, अगर overall, अगर financial statement level risk है, अगर कॉंस रिसक है, financial statement level risk, we don't know exactly things will go, कहाँ प एक चीज़े गलत होगी, पूरे team को strong बनाना पड़ेगा, that is called overall response, जब मुझे पता है, exactly, data के valuation में गड़बढ है, तो क्यों इधर उधर time waste करू, why should I waste my time here and there, I should simply go and check that particular point, correct, तो अगर assertion level risk है, data के valuation में problem है, inventory के valuation में problem है, बोले data 500 करोड के, 500 करोड के data है, और 50% लोगों ने पैसे डूबाय थे, 200 करोड का risk है, inventory 10 करोड का है, obsolete हो भी गया, तो 7 में बिकेगा, 7 करोड में बिकेगा, metal है उसमें बहुत सारा, मतलब उसमें सिर्फ कितने करोड की risk है, 3, किस की risk ज्याद है, data, भाई बड़ी risk है हमारे जो assertion level risk होती है, next page लिखा है देखिए वहाँ पे, अगर assertion level risk है, तो हम लोग वहाँ पे, further audit procedure word लिखा हुआ है, पहले के word में पहले, कौन सा, further procedures further audit procedures है, further audit procedure में है, पहले हम लोग करना है, test of controls, क्या करना है साब, test of controls, सुनिया, financial statement अच्छे से बनाना, management की जिम्मेदारिय सा, किसकी जिम्मेदारिय है, management, management ने क्या तयारी की है, क्या systems और procedures बनाए है, ताकि गलतिया ना हो, उसको हम लोग बोलते है, internal control systems, इस से पहले कि मैं checking शुरू करो, तुम बताओ, तुमने गलतियों को कैसे रोका है, तुम्हारा system क क्या है, जब जाके उसका system चेक कर, that is called test of controls, हमारे example को अगे बढ़ाते है, data के data पैसे डुबाना दे, उसका amount सही हो, इसके लिए आपकी क्या तैयारी है, क्या तैयारी है आपकी, कोई भी data आता है ना सर, आप तो 10 पेच का form भराते हैं, हम 20 पेच का form भराते हैं, उसकी history geography उसके पैसे उस नहीं लेते हैं, credit rating करवाते है, credit rating कराने के बाद में CFO को rating जाते है, with pros and cons, CFO खुद personally तैय करता है, what should be credit limit of this data, फिर system में feed करते हैं, एक बार system में feed हो जाया, कोई भी उसको बदल नहीं सकता है, except CFO and CEO दोनों एक साट जब तक password डाल कर उसको change नहीं करते हैं, क्या system है आपका, गलट data को sale नहीं होना चाहिए, उसके लिए इतने सतर को, आप जानकारी खटा करते हो, आप credit rating करवाते हो, CFO limit type करता है, system के अंदर उसको lock कर देते हो, जबर्दस्त आपका system है, मुझे भरोसा है कि आप valuation इस assertion को अच्छे से protect करते हो, जब मैं जाके देख इताओ कि assertion को protect करने के लिए आपके पास proper system है की नहीं, and is it operating effectively, that is called as test of control, that is called as test of control, checking करते वक हमारा intention क्या है, हमारा intention क्या है, उससे तह होता है कि हम कौन सा test कर रहा है, अगर intention यह है, कि system बराबर चल रहा कि नहीं चल रहा, that is test of control, लेकिन बात ऐसी है, मुझे report system पे नहीं द business धरे, it is the beginning, it is the beginning, test of control से इतना समझ में आता है कि कहाँ पे तुम अच्छा काम करते हो, और कहाँ पे तुम बुरा काम करते हो, अगर तुम ठीक है test of controls में positive है तो मुझे आगे मेहनत कम करनी पड़ेगी test of controls बुरे है तो मुझे आगे मेहनत जादा करनी पड़ेगी लेकिन मेहनत करनी ज़रूर पड़ेगी साब आगे जो हम मेहनत करते है उसमें हम financial statement को check करते किसको financial statement more specifically TBD transaction balance disclosures को check करते जब मेरा focus TBD check करने पर होता है कि TBD वराबर है कि नहीं यह transaction balance disclosures confirm करने पर होता है उसको हम लोग बोलते है ठीक है that is called as confirm करना confirm करने का और एक word है substantiate करना क्या करना साब substantiate करना और वहाँ से word निकल कर आता है substantive procedures पहले जाके system check करूँगा क्योंकि उससे मुझे समझ में आता है कहाँ पे कम कहाँ पे ज्यादा फिर सबसे बड़ी मुद्दे की बात करूँगा substantiate करूँगा data को उसको बलते substantive procedures बात समझ रहे है सब substantiate करने के दो तरीके air condition chamber में बैठो air condition chamber में बैठो बहुत सारा data इखटा करो पाथ साल का data, company का data, दूसरे company का data, ratio analysis, graphic analysis, comparisons को उसको बलते दिमाख लगा कर चीज़ों को देखना, उसको बलते analytical procedures, क्या बलते उसको? analytical procedures, मैदान में उतरो, जाके registers देखो, लोगों से पुछता आच करो, चीज़ों को फिर से करके देखो, documents देखो, that is called test of details. एर कंडिशन चिंबन बेठे, analytical procedure, मैदान में उतरे, test of details, financial statement के अंदर जो data है, उसको चेक करने कित्ते तरीके, कित्ते तरीके साब, दो तरीके, पहला analytical procedures, दूसरा test of details, अब ध्यान सुनू, बच्चो को, दोनों इसमें फरक क्यों नहीं समझते हैं बाता हूँ मैं, एक मैंने sales का voucher लिया, किसका voucher, sales का voucher, sales के documents लिया, जब मैं देख रहा हूँ कि senior ने इस sale को approve किया कि नी, उसकी signature है कि नी, तो मैं जानना चाहता हूँ, whether system is followed, that is test of control, internal control system था, कि 10 लाग की उपर sale गया, तो senior को उसको, उसको approve करना पड़ता है, और मैं देखा कि senior का approve signature है कि नी, तो जब मेरा intention ये है, ये चेक करना कि system followed हुआ कि नहीं हुआ, that is test of control, जब मेरा intention ये है, ठीक है, ये जो sales का quantity बराबर है, rate बराबर है, sales की entry बराबर पास हुए है, sales book में, वो amount सही है, transaction का, that is called test of details, why I am saying this, the same sales voucher is used for test of controls also and the same sales voucher is used for test of details also, everything depends on intention, if intention is to check the system, that is test of control, if intention is to check whether the TBD is appropriate, that is test of details, practical life में क्या होता है, combined questionnaire दिया जाता है, बच्चे को, किसी को भी, उसमें automatically कुछ question होते है, test of control के, और कुछ question होते है, test of details के, is this point clear, yes, no, ऐसा करने से, हम हमारे resources को, बहुती efficiently use करके, बहतरी results निकलेंगे, बात नहीं करेंगे आपस में, ठीक है, कुछ ही घंटोगा class है, ठीक है, मैं point out नहीं करता जनरली, कि को किसने बात नहीं करनी चाहिए, एक हवा में तीर मार देता हूँ, अब जिनको बोला, उनको समझ लेना चाहिए, अचा कभी-कभी मेरा, जिनको नहीं बोला, वो भी समझ लेते हैं, correct, तो अभी मैंने जिनको बोला, उन्होंने सही समझा मेरे ख्याल से, तो समझ लेंगे, बात नहीं करेंगे, आपका यहां पर फोकस होना चाहिए, I want to make these hours best, मुझे आता है, तो और अच्छे से आए, एकदम दिमाग में फिट बैट जाए, ऐसी मार्किंग करो, चिजे मार्क करो, इंपॉर्टन लिखो, स्क्रिबल करो, रिवाइस कर लो, दिमाग में फिट, फोकस होना चाहिए, और आप देखो है कभी, as a person, you have only one thing in your hand, using your time effectively, you do that more often than not, you are bound to get success, तो यहां पर बैट कर आज जितना भी समय है, वो अच्छे से हमने यूज करना चाहिए, पिर एक दो बार और होगा, तो फिर मुझे पॉइंट आउट करना पड़ेगा, बात नहीं करेंगे, अब हम लोग सब कुछ चेक नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम लोग कुछ यह चेक करना, that is sampling, income expenditure की हम लोग sampling करते हैं और उसको document से चेक करना, that is called vouching, voucher से चीजों को चेक करना, that is called vouching, asset library को करते हैं, उसको हम लोग क्या बहुत साब, verification, now checking कर ली, checking कर करके बहुत सारे सबूत इखटा होते हैं, क्या इखटा होते हैं, सबूत, तो हमको सबूत चाहिए तो कैसा चाहिए, sufficient and appropriate, इतना ही नहीं, हम efficient, effective है ना है, हम दूसरों पर भरोसा करते हैं, हम दूसरों पर भरोसा करते हैं, branch auditor में मैनत किये, तो मैं थोड़ी जाके फिर से branch check करूगा, उसकी report पढ़ लूँगा, branch auditor, internal auditor की report पढ़ लूँगा, 610, expert की report पढ़ लूँगा, 620, if you want to be efficient, effective की दूसरों की मदद लेनी पड़ेगी, अब सारे सबूत इखटा होने के बाद में, आखरी में सबसे important सबूत है, ऐसी बहुत सारी बाते होती है audit में, जो orally बोली जाती है, और ऐसी बहुत सारी बाते ऐसी होती है, ठीक है, जिसके लिए कोई पुखता सबूत नहीं होते, अब क्या तुम उसको ड्रग देके उसका psycho analysis कराऊंगे, या फिर third degree दोंगे, बता तेरा intention क्या है, ऐसी बहुत सारी चीजे है, जिसके लिए आपके पास में बहुत पुकता सबूत, ठीक है, उसको बोलते conclusive evidence, उसको conclusive evidence आपके पास रहने वाले नहीं है, तो जितनी बाते आ आपने orally बोली थी, जितने जगा पे आपको ऐसा लग रहा था, कि मुझे पूरा assurance नहीं है, मेरे पास, पूरा assurance नहीं है, जितनी बाते आपने orally बोली थी, वो सब लिख कर दीजे, जहां जहां पे assurance की मुझे लग रहा है, कि assurance कम लग रहा है, वो भी लिख कर दीजे, जम लिखकर मेते हैं, मैनेजमेंट से लेटर हेड पर CEO, CEO की सिगनेचर के साथ मुकेश भाई खुद साइन करके देंगे, उसको हम बलते हैं, रिटन रिप्रेजेंटेशन, सारे सबूत इखटा हो गए, सारे सबूत इखटा हो गए, सबूत इखटा करने के लिए उसको पास सामने रहेगा, कुछ चीज़े रेक्टिफाई हो चुकी है, कुछ चीज़े रेक्टिफाई नहीं हुए, उसको देखकर हमको टाय करना पड़ेगा, हमको क्या बना पड़ेगा साब, ओपीनियन, रिपोर्ट बनाईए, साइन मत करिये, डोंट साइन, एक्जाम में करिये, किसी नॉन टीम मेंबर को बुलाईए, प्लीज मेरा काम देखलो, सब बराबर तो लग रहा है न, प्लीज एक बार काम देखलो, सब बराबर लग रहा है न, प्लीज एक बार देखलो, उसको बलते, EQCR, Engagement, Quality, Control, Review, Assignment की Quality को बरकरार रखने के लिए, बाहर वाले से Review कर इनना, Engagement, Quality, Control, Review, जब वो बोलता है कि कोई भी इशू अब नहीं बचा, तो फिर और रिपोर्ट को साइन करिये, साइन करने के बाद में ज्यादा खुश मत होईए, आए दिन लोग, आए दिन, ठीक है, आए दिन लोग आपको सबूत पूछेंगे, कि बताईए क्यों चीज सही है, क्यों चीज़े गलत है, आपके उपर इल्जाम लगाएंगे कि आपकी रिपोर्ट सही है, उसका सबूत मांगेंगे, जब सबूत मांगेंगे, कोट वाले मांग सकते है, CBI वाले मांग सकते है, एक और निकलने दो, सबसे पहले हाथ दोगे किसके पढ़ जाते है, Auditor we have to maintain complete documents, कितने सालों के लिए, साथ सालों के लिए, और खतम होने के बाद, documents के बाद भी एक काम बचता है, there is no, there is always a scope, there is always scope for improvement, इसले completed assignment का monitoring and inspection, monitoring and inspection, ठीक है, ध्यान दीजे, पढ़ा फट, अब ध्यान दीजे, अब ये इतने हमने पूरा process पढ़ा, that's extremely important, हम लोग उने कोई निमानिक नी बनाया, कुछ भी नहीं, सिर्फिक फ्लो रखा है, बंदा आया, क्या offer किया, audit offer किया, उसको पूछा, pre condition, कितनी थी, दो, पहला, financial statements आप बना हो गया, FRF कैसा मज़े, acceptable, दरवाजा खुला तो, limitation on scope तो, नहीं है, forever, नहीं है, अंदर गया, सामने बठा, बोले क् करेंगे, preliminary engagement activity, उसमें पहला सवाल, accept करना की, नहीं करना, फिर ethical रहने के लिए क्या करना, पड़ेगा, फिर बात में क्या assign करेंगे, engagement letter, कौन सा phase खतम हुआ, initial phase खतम हुआ, अब शुडू करते, planning phase और risk assessment phase, planning में पहले क्या बनाते, audit strategy, फिर क्या बनाते, plan, उसको क्या करते, update मैदान में उतर के जानकर इखटा करते है, risk assessment procedure, what can go wrong, identifying risk, किस level पर गलती सकती है, assessing risk, दो लेवल हो सकते है, financial statement level and assertion level, correct, अब उसका response, financial statement level है तो क्या करेंगे, overall response, assertion level risk है तो, further audit procedure, it is a technical word, further audit procedure, तुम कैसे protect करते हो, वो चेक करना आते है, that is, test of control, फिर हम उत्रेक करेंगे, बराबर है किने data, that is, substantive procedure, वो भी substantial करने के दो तरीक है, कौन से, analytical procedure and test of detail, test of detail, कुछी चीज़ चीज़ चेक कर, that is, sampling, income expense check किया, vouching, as a liability check किया, verification, सब चेक कर के मिलता है, evidence, लेकिन उसमें भी, सबसे आखरी evidence, लिख कर दो चीज़, that is, return representation, सारे सबो दिखटा होने के बाद, compare करेंगे, क्या निकालेंगे, misstatement, misstatement को ठीक करवाएंगे, जितने ठीक के बहुत बढ़िया, फिर finally क्या बनाएंगे, opinion, क्या बनाएंगे, audit, report, बनने के बाद में, भारवाले को बलाएंगे, that is, EQCR, फिर sign करेंगे, engagement quality control, review, फिर sign करेंगे, sign documents, और क्या करना है, inspection and monitoring, now listen guys, that was extremely important, और मैं आपको पूरे इसमें, चीजों को याद कैसे रखना, ये मैं बताते जाऊंगा, और मैंने आपको बूला है, अभी आप क्लास में बैठे हो, जो मैं बता रहा हूं, वो सही है, वो best है, ये मान कर आपको उसको implement करते जाना है, this will make your life peaceful, ये आपकी life को peaceful बना देगा, तो instead of questioning it, whether I should do something else, you should do this only, ये ही आपको करना है, इसी तरीके से, और बच्चा question पूछता है, कर गभी सर, exam में कुछ नहीं है, तो क्या करना है, अगर कुछ नहीं आ रहा है, और standards on auditing से related है, core audit process में से जो समझ में आता है, लिख दो, ये आख step for the आखरी के पांच-दस माग के question ऐसे ही चोते है अपने, तो वहाँ पे लिखना है, now listen, अब ये हमको standard पता है, now we start with, ठीक है एकदम alert रहना आदमी ने, पानी वानी पीते रहने का, ठीक है, आजुबाज वाले को चेक करते है ने का, खुद जागो और जागते रहो, जगा हम 400 सरी, 500, 600, 700 ऐसे जाएंगे, फिर पलट के आएंगे 200 और 300 पर, जहां पर आपको blue tick दिखेगा, मैं बता दूंगा वो concept number, वो concept number से हम लोग, वो वो चीज़े हम लोग cover करते जाएंगे, और बता दू, अभी मैं आपको बोल रहा था, कि आप identify करो particular चीज़ और उस पर महनत करो, हमने भी जो questions identify किये, पहले आजू बाजू के questions पर कोई ध्यान मत दो, सिर्फ वही questions हमको अच्छे से करने हैं, पहला concept number हम लोग देखने जा रहे हैं, that is 52, ठीक है, concept number 52, नई बुक में 59 है, पुराने बुक में थोड़ा सा अलग हो सकता है, जिनके पास परम का पुराना, जिनके पास परम का पुराना वॉल्यूम है, ठीक है, वो perfect है, 99 परसेंट आपको सभी concept मिल जाएंगे, 99, 1 परसेंट चेंज होगा, audit guru.in साइट पे डाउन डोड सेक्शन में अपडेशन की फाइल है, वो भी दी है, कि पुराने एडि एडिशन में कहाँ पे चेंजेस है, कुछ चेंजेस तो बहुत नाम के हिसाब से है, लेकिन फिर भी हमने अलग से प्रिंट करके दिये, वो फाइल का प्रिंट निकाल लेना आपको नया एडिशन लेनी की जरुरात नहीं है, ना लिसन, एक एक कोशन जो यहाँ पे देखा जाए, वो दिमाग में फिट बैठ जाना चाहिए, कोशिश होनी चाहिए कि भई साब घर पे जाके कम से कम पढ़ना पड़े, ना पढ़ना पड़े, ठीक है, आपको और यह कोश्चन बहुत सोच समझ की सिलेक्ट है, वहाँ देख की समझ में आता है कितना इंपोर्डन्ट एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, ग्यारा, बारा, बार यह कोश्चन कही ना कही एक्जाम RTP, MTP में रिपीट हुआ है, तो हमारा अनिसिस यह बोलता है कि इसकी आने की, मतलब जब भी कोई भी बंदा पेपर सेट करता होगा, यह कोश्चन जादा बार दिखे, इसकी प्रबाबिलिटी जादा है, और वो रिपीट हो, उसकी प्रबाबिलिटी भी जादा है, नौ, लिसन, इनिवेज, तो यह जो कॉंसेप नंबर में बताओ, उसको अलग से मार्क कर ले, मैंने बताया, आप कोई और भी नोट्स यूज करते होंगे, शन ब पढ़ना है, अगला next, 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 जितना efficient और effective बन सकते हो, class में ही मार्किंग कर लो, तो blue color से आप मार्ज कर सकते हो, important कि भाई मुझे यही question देखना है, ठीक है, अब, जैन देख, ऐसे 402, 402, 200 questions mark है, let's see, हमारी कोशिश है कि हम बहुत सारे कर ले, now, ऐसे 402 में पहला सवाल आता है, सबसे popular सवाल है, आप audit करने गए, आपने ऐसा देखा, कि client ने अपना कुछ काम outsource किया हुआ है, ऐसे case में auditor ने क्या करना चाहिए, ऐसा पूछते है, specific question आचीत है, perfect, ऐसे case में, what information he should collect, मतला अपने बता तो question कैसे कैसे पूछ सकते हो, outsourcing दिख रही है, पहला पूछ सकते है, क्या करना चाहिए, उससे बहतर question होता, what information he should collect, उससे भी बहतर question होता, what is the risk assessment procedure he should perform, तीनों का answer एक ही है, समझ रहे कैसाब, are you getting this point, yes, no, अब, यह हमारे दिमाग में answer bad जाए, इसके लिए हम लोग एक example देखेंगे, जिस company ने अपना काम दूसरे को करने के लिए दिया है, ठीक है, मतलब वो company बहार से services ले रहे है, yes, no, बहार से services ले रहे है, उसको बोलते है user entity, अगर आप बहार वालों की मदद ले रहे हो, आप कौनसे entity हो, user entity, आप की auditor, user auditor, उनको follow करना पड़ेगा, SA402, जो बहार की entity services दे रहे है, that is, service organization, उसको auditor, SO auditor, और उसको follow करना पड़ता है, SAE 3402, ठीक है, user entity, उसके लिए कौन सा ऐसे है, 402, जो services दे रहे है, that is, service organization, उसको बहार करना पड़ेगा, SAE 3402, user entity का auditor financial statement चेक कर रहा है, क्या चेक कर रहा है, financial statement, इसलिए ऐसे लगते है, लेकिन उदर का auditor जो है, internal control system जो है, कहा का, service organization का, उस पर रिपोट देता है, वेन यो रचेकिं अधिक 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 अधिक, उसको बोलते है, other than historical information, financial statement is a historical information, do you agree with me? because all those transactions have happened, if you are checking other than historical information, you apply SAE, standards on assurance engagement, इसलिए S लगाता है, क्योंकि वो service organization के अंदर जो काम चल रहा है, उसका flow chart करता है, और उसकी report हम को देता है, उसी को बोलते है, type 1, type 2 report, तो सायन सुनलो, जब service organization का auditor, service organization के system का flow chart चेक करता है, और उस पे report देता है, कि ये flow chart भरोसे मंद है की नहीं, उस report को उसको बोलते है, type 1, type 2 report, क्या बोलते है उसको, type 1, type 2 report, concept समझाए सबको, yes, no, और वो क्या लागाता है, SAE 3402, coincidence नहीं है ये, 402 को support करने के लिए बना है, इसलिए उसका number है, 3402, तो service organization के internal control system के उपर की जो report, ऐसो auditor देता है, उसको कौन सी report बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उसको type 1, type 2, ठीक है, उसमें ये आपको बता दू, अगर report में इतना लिखा जाया, अरे वाह, flow chart भरोसे मंद है, it's reliable flow chart, जैसा बनाया है, वैसा होता है, design suitable है, इस तरह के काम के लिए, ऐसा ही system होना चाहिए था, बहुत बढ़िया, बस इतना लिखा हुआ है, कि flow chart बराबर है, ऐसा होना चाहिए था, that is type 1, अगर उसमें लिखा जाये, बारा मैंने एक ही ग्यारंटी देता हूँ, बारा के बारा मैंने इत वाग उपरेटिंग इफेक्टिवली, तो रिपोर्ट और बढ़ी हो जाती है, फोल थे type 2, छोड़ी रिपोर्ट कौन सी है, type 1, flow chart बढ़िया है, it is suitable, that is type 1, और अगर मैं ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस की बात कुरूँ तो, type 2, तो सिफ एक का फ़रा के किसका अपरेटिंग इफेक्टिवनेस, ये एक्जामपल दिमाग में फिट करेंगे, फिर एंसर दिमाग में फिट होगा, जयान दीजे, पहले, पहले यूजर एंटिटी में, पांच लोग की टीम हुआ करती थी, 300 स्क्वेर फिट का ओफिस हुआ करता था, वो सालरी की प्रोसेसिंग करते थे, और एक बहुत बड़ा सौफ्टिवर हुआ करता था, पचास लाग रुपए उसका अन्यूल सब्स्रिप्शन था, ये लोग अपनी सालरी प्रोसेसिंग खुद करते थे, इन हाउस, फिर उनको पता चला, ये बहुत ही कॉस्टली पड़ रहा है, और कॉन्फिडेंशलिटी भी नहीं है, आए दिन सालरी लीक हो जाती है, कुछ लोग छोड़के चले जाते है, पीपल लीव नॉट बिकार अब दियर सालरी, बिकार दियर गिटिंग लेस फॉम समवन एल्स, तो बोले प्रॉब्लेम एक काम करो, पूरा का पूरा काम आउट्सोर्स कर दो, अब आज के डेत में situation क्या है, एक क्लरक अज के डेत में situation यह है, कि एक क्लरक है, क्लरक प्रिप्यर करता है documents- ट्रिपलीकेट में, किसमें साथ, ट्रिपलीकेट में, क्लरक कोई भी appointment, appointment के बाद promotion, प्रमोशन के बाद transparent, ơi agreement कोई भी चीज होती है, उसके तीन copy बनाता है, triplicate, उसके उपर stamp डालता है, आगे फिश तक इसको HR, head को, HR head उसको approve करता है, फिर किसके पास, CFO के पास, फिर तीन copy में से एक copy employee को देते हैं, लीजे साब आपकी copy, एक copy employee को दे दी, एक copy खुद के पास रख लेते हैं, और एक copy पूरा बंच बना कर 25th of the month जाता है, service organization को, यह जो 1, 2, 3, 4, triplicate में चीजों को बनाना, HR ने उसको approve करना, CFO ने उसको approve करना, एक private courier से secured courier भेजना, यह जो चारो steps है, यह system हो रहा है, कौन से organization में, user entity की, service organization, user entity, user entity, इससे input accurate होता है, it helps service organization, it helps service organization, इसलिए उसको बोलते है, complimentary user entity control, user entity के वो control, user entity के वो control, जो help करते है, जो support करते है, किसको, service organization को, उसको क्या बोलते है, technically, complimentary user entity control, यह जो 1, 2, 4 है, that is, complimentary user entity control, बास समझे सब, इसस पॉइंट क्लियर, complimentary user entity control, now listen, service organization क्या करता है, service organization में, नरेश, नरेश, लेटर रिसीव करता है, इनके 500 client है, service organization कितने client है, 500, नरेश, हर company का लेटर रिसीव करता है, रजिस्टर में लिखता है, यह डेट पे, यह लेटर मिला, इस company से, उसको tier off करता है, number of किते, उसके अंदर number of documents किते थे, वो लिखता है, और एक बार phone करता है, clerk को, clerk इतने ही थे न, वो वया इतने ही थे, उसको बोलते है, interaction between service organization and user entity, बोले इतने ही है, यह काम किसका है, नरेश का, महेश उसको type करके electronic form में convert करता है, जिगनेश उसको software में upload करके processing करता है, लेटर किसने receive किया, नरेश, convert किसने किया, महेश, upload किसने किया, जिगनेश, ठीक है, फिर उसके बाद में processing होने के बाद final sheet निकलती है, इतने employees है, इतनी basic salary, इतने components, इतने deduction, इतना final payment, यह sheet चेक करता है गनेश, और फिर secured email से भेशता है यह जो 5 to 9, यह जो 5 to 9 चीज़े हो रही है, that is called internal control system at user entity की service organization, service organization, बास समझ रहे है सब, now यह 10, user entity क्या बोलता है, मैं इतने आसानी से बाहर वाले पर भरोसा करने वाला नहीं हूँ, उसने अगर एक आदा employee ज़्यादा add कर दिया तो, किसी की salary बढ़ा दी तो, किसी की छुट outsourcing involves risk, outsourcing involves risk, risk को compensate करने के लिए जो system बनाते है, उसको हमेशा बोलते है, relevant control, outsourcing में भी risk है, उस risk को compensate करने के लिए बनाएंगे जो 10 number का है, that is called as relevant control, क्या करते हैं, जैसे हमारे पास में, जैसे हमारे पास में email आता है, उसको open करते हैं, पहले total number of employees को हमारे master file से match करते हैं, आप में लिखा है 98 employees, हमारे master file में 98 employees सही है, randomly 10 select कर, recompute कर salary, salary क्या कर साब, recompute, recompute कर salary, हाँ match हो गई, चल पांच में ने ग्राफ बना, जितने भी ups and downs है, they should be justified, if they are justified, ये तीन tests को लगाया जाता है, ये तीन checks को लगाया जाता है, अगर बराबर है, bank को भेजे file, सब की salary transfer कर वादे, बोले perfect, that is relevant control, quickly, पहले जो काम और user entity में, that is, complimentary user entity control, काम और रहा है service owner, that is, internal control system at service organization, risk को compensate करने के लिए, relevant control, now listen, we start the answer now, अब हम answer शुरू कर रहा है, लेकिन answer, दिमाख में बैठे, उसके लिए background जरूरी है, ठीक है, अब सुनिये, पहला, अब आपके दिमाख में, हर question के दिए आपके, पहले आपने reference, एक बहुती common reference, पहले आप लिखते हो, essay 315 में लिखा है, how to collect information about the entity and its environment, including internal control, system, while you are applying 315, आपने लगाना चीए 402, और आपने information लेने चीए, बुले क्या, अब सुनो, मैंने क्या किया, देखा आप ये, याद रखने के तरीके को, 8 point है, 8 point याद रखने का तरीका ये है, आप points को तोड़ दो, मैंने 4 points को, 4 points को जोड़ दिया, services से, किसे जोड़ा, services, services के बारे में सोचो के, चार point याद आजाएंगे, 4 point को तोड़ दिया, service organization से जोड़ दिया, उसको सोचो, 4 point आजाएंगे, answer खतम, ध्यान देंगे, बहुत आसान, सबसे पहले, आपको services के बारे में सोचना है, nature of service, पहला point क्या है सब, nature of service, हर question में आपको, ये जो bold में लिखा है, वो summary है, और उसके बाद में detail theory भी है, कभी-कभी नहीं समझ में आता summary पढ़के, तो detail theory भी है, लेकिन आपने 80% time, आपने वो summary ही पढ़नी चाहिए, उसी से काम को बना लेना चाहिए, कभी इच्छा हुई, किसी का attempt को अभी 6 मैने और है, ये एक साल है, वो कर सकते हो सब काम, अपने तो summary भेकर ही खतम करना है, बहुत आसान, पहले समझ नहीं नेचर of services, आप हमको raw material खरीद के दे रहे हो क्या, या फिर आप production की कोई process करके दे रहे हो, या आप sales करके दे रहे ह हो, we want to understand nature of services, significance of services, कितनी important service है, how important it is, अगर आप cleaning services दे रहे हो, not important, electrical maintenance, office हमारा simple, not important, production, production की आधी processing आप कर रहे हो, अरे भाही बहुत ही इंपर्टन है, revenue collection आप कर रहे हो, भाही बहुत ही इंपर्टन है, accounting ही पुरितुम कर रहे हो, extremely important है, तो आपको समझना है, significance of services, हर बार service हो दाना चिए, पहले क्या समझना है, nature of services, फिर significance of services, फिर effect of services, पहले खुद का department हुआ करता था, पूरा पांच लोग का बंद करके आज सिफ कौने से फे, clerk, that is the effect of services, internet control system में क्या effect हुआ, फिर nature and maturity of the TBD, nature and maturity of the TBD, which is affected by services, ये services के वज़े से concept transaction balance परक पड़ता है, salary account, bonus account, commission account, gratitude account, leave encashment account, इन सब पे असर पड़ता है, जानकारी खटा करना है न, services को सोच कर कित्ती जानकारी खटा करो, चार, पहला, nature of services, दूसरा, significance of services, तीसरा, effect of services, चौथा, nature and maturity of TBD, affecting by services, services, photogenic memory में रहना चीए, और चार याद रखने के लिए निमोनिक नहीं लगता है, प्लीज, अपना उसूल है, पांच है, उसके उपर निमोनिक सोचते है पना, चार चीज याद रखने के लिए आपको एकदम click होना चीए, बराबर पहले nature लिखाता है, significance of services, effect of services, ठीक है, organization, पराबर पहले nature of relationship, अर बेटा आप subsidiary company हो, group company हो, independent third party हो, आपके साथ relationship क्या है, nature of relationship with service, organization, वो nature समझो, फिर उनके साथ में interaction क्या है, degree of interaction, उनके साथ में कितना communication है, हम लोग कितने documents भेजते हैं, वो कितने documents भेजते हैं, जितना communication जादा होगा, उतनी गलतिया, कम होगी, फिर उनके साथ में हमारा contract क्या है, उनके साथ में हमारा contract क्या है, whether it is a legal contract, या फिर it is a memorandum of understanding, अगर contract है, it is legally enforceable, अगर memorandum of understanding, it is not legally enforceable, understanding है, बहुत आसान है, service organization के बारे में सोचना है, पहले क्या साथ में nature of relationship, फिर उनके साथ में interaction, फिर उनके साथ में contract, और आखरी में, ठीक है, उनके जो transactions है, उनके लिए हमारे पास क्या है, relevant controls for transaction with service, organization, कैसे check करते हो, कैसे check करते हो, उनके transactions को आख, फिर पहले क्या समझेंगे, पहले क्या समझेंगे, nature of relationship with service, organization, फिर degree of interaction with service, organization, फिर relevant controls for service, organization, ठीक है, बास समझें सब, आपका एक चीज़ वहाँ पे आप add कर दो, जो मैंने बूली, contract, contract, contract with service, organization, ठीक है, नौ, यह पहला, यह चार-पांच माक के लिए आ जाता है, चार-पांच माक के लिए यह आ सकता है, what information, यह जो particular question, institute ने पूछा था, उसमें बहुत और भी चीज़े पूछी है, देखेंगे, एक question आ सकता है, क्या जानकरी खटा करना, let's please, चार जानकरी, नेचर, किसे है, services से, चार जानकरी, service organization से, अब, ठीक है, हमको यह जानकरी इखटा करना है, अगला question आ सकता है, जो बहुत popular नहीं, लेकिन institute के इसमें आया हुआ है, यह जानकरी आपको कहां से मिलेगी, अंडरलाइन करना है, आपको numbering भी करना है, साथ साथ में, जो आपको screen पर दिखे, alert रहना है, alert रहे के चलती आना है, फटा फटा, okay, now listen, देखो आपस, याद करना है, असन है, मुझे बताए है, जब भी, service organization को हम बोलते होंगे कि हमारा आप काम करिये बातचीत होती होगी सबसे पहले क्या बनता होंगा contract पहले क्या बनता होंगा contract अगर आपको जानकारी समझना है services की और service organization की तो पहले आपने क्या पढ़ना चाहिए contract contract बनने के बाद फिर system तय होता होगा कितना काम user entity करेगी और कितना काम service organization एक प्षाथ फ्लोचार भी बने उसको बोलते है system overview क्या बोलते है उसको अब जो टेकनिकल एक्सपर्ट होते हैं जो system को समझते हैं और system के system के लिए software बनाते हैं उनके लिए एक मैनिवल बनता है उसको बोलते है टेखनीकल मैनियो एकनिचल घृ जो लोग सर्वसाध़ान जिन को टेकनोलेज नहीं जे देटा में करते है उनके बनता है उजर मैनियों पहले क्या बनता हूंगा वेटोघ। फिर क्या बन्ताओंगा। system overview फिर क्या बन्ताओंगा टेकनिकल manual फिर क्या बन्ताओंगा? user manual. फिर हर मैने रिपोर्ट्स आती होंगी किसे सर्विस organization से कि हमने आपका काम कैसे किया है। फिर कभी-कभी type to report दे किसे हैं? सर्विस आडिटर से रिपोर्ट बाए सर्विस ओडिटर पिर यह चीज कभी तब आपका इंट Brits certo ओं सीक्ड करता। महां इंटरनल आडिटर या रिज्च और उसकी रिपोर्ट रिपोर्ट ऑए इंटर्ल रिगले टरी अथ वर्वरी टीज़ 555ग अच्मिक इन ङे यह flow है, पहले क्या बनता है, contract, फिर क्या बनता है, system or फिर क्या बनता है, technical manual, फिर क्या बनता है, user manual, फिर हर मैने क्या थी, reports, और क्या सकता है, service auditor की report, ठीक है, फिर आप ऐसा बोलिए, साल के end में क्या बन सकता है, internal auditor की report, regulatory, authority की report, और साल के end में और क्या मिलता है, management letter, these are the sources of information, अगर आप ये sessions में सिर्फ इतना समझ जाए, कि कि सीक्वेंस में और कैसे मुझे चीजों को बोलना है, आप चीजों को याद रख लेंगे, is this point clear, now, आखरी चीज, अब ये तीसरा question हो जो regular documents available थे, user entity, उससे मुझे जानकारी नहीं मिल पा रही, उससे मुझे जानकारी नहीं मिल पा रही है, और जानकारी चाहिए, तो कौनसी additional procedure मैं लगाओ, अब सुनो, मैंने वहाँ पे बोला था आपको, कि पहले क्या बनता होगा, बराबर उससे पुरी चीज याद होगी, अब मैं बताओ, मैं आपको पूरा audit आप याद रख सकते हो, सिर्फ हलका सा आपको, जो statements मैं बोल रहा हो, वो बिल्कुल practical थोड़ा सोच के मैं बोल रहा हो, वो आपको उस पे ध्यान देना है, जैसे अब मैं यहाँ बोल रहा हूँ, जानकारी इखटा करनी है, कोई भी अगर मुझे जानकारी चाहिए, और का करना चाहिए, contact, service, organization, आप बताओ, आप क्या processing करते हो, कैसे processing करते हो, you explain it to me, उससे जानकारी मिली तो ठीक, number one दिया मैंने, दूसरा, अरे यार आप कुछ बराबर समझा नहीं रहा हो, आप प्रिल्कुल भी professional नहीं हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा, आपके दूसरे, आपके बंदे को बुला, आपका बंदा कोने, service, auditor, उसको बुला, उससे मुझे report चाहिए, type one, type two report, और थोड़ी महनत करने, किसकी report मांगो, service organization के auditor की report, type one, type two report, अरे यार वो भी कोई report देनी रहा है, delay पे delay किया जा रहा है, ठोड़ो, तुमा और ज्यादा मेनत करने है, चल बेटा, खुच चलते है, visiting the service organization, सबसे कम मेनत, contacting service organization, थोड़ी और मेनत, type one, type report from auditor of service organization, और मेनत, appoint another auditor to perform the audit procedure, और मेनत, visit service organization, चार-चार मात के ये तीन कोश्चन आ सकते है, पहले जानकारी कौन सी इख़ड़ा ना, four plus four, दूसरा आ सकता है, sources of information, और तीसरा सकता है, additional procedure to obtain information, is point clear, बाकी questions देखने का ही नहीं, जो questions पे focus कर रहे है, वो ही दुनिया है, मान के चलने का अभी, ठीक है, let's first do, हम लोग भी यहाँ पे risk assessment कर रहे है, बहुत सोच समझ के question select किये, let's become, in these questions first, उसके बाद आए की जंग लडएंगे, बचेंगे त ज्यान देंगे, आखरी question, then 402, done, sources of information, पहले क्या बना, contract, फिर क्या बना, system, overview, फिर technical, manual, फिर, user, manual, फिर regularly क्या मिले हमको, SOK, reports, फिर, auditor के reports, फिर, जब साल का end हुआ, किस ने report दिये, internal, auditor, regulatory, authorities, और साल के end में और क्या मिला, management, correct, पूरे session में alert रहे है, फटा-फट, अपने जो capacity के उसको next level पे ले जाईए, correct, और इसके लिए बहुत ज़रूरी है, आपका positive रहना, अभी आपके दिमाग में अच्छ यह सोच के हमको पढ़ना है, sub-service organization, क्या बोला साब, sub-service organization, हमने काम दिया, service organization, तो उसने आगे काम दिया, sub-service organization, जैसे sub-letting होता है, वैसे का, sub-service organization, ठीके, देनीजी, हमने TDS का काम, TDS का काम सामने लोग को दे दिया, ज़िए sub-service organization, तो exam में क्योशन आता है, मैंने question में भी under line किया, what information would you have obtained for controls at service organization, मैंने question में क्या पढ़के, किस चीज को importance दे कर उन्होंने answer को बनाया, 99 प्रतीशत questions में एक ही चीज़ है, आखरी line, बाकी गाथा लिखिये question में, सब लिख दिया, और मुद्दे की बात किस में है, आखरी line में, अब ध्यान देंगे, अब इसको याद रखने का मैं तरीका बताऊ, सबसे आसान, क्या बोलते है पहले सुनो, को समझाना है कि में ताम इस विल हपन आपन आप, service organization is outsourcing its work to other organization, this other organization is called, sub-service organization, correct, now, the amount of information which we collect for sub-service organization is same, as we collect for service organization, सुनो, मैंने bracket दाल के क्या लिखा है, same as 4 plus 4, ये भी सिखना पड़ेगा audit में, अगर 90% points match हो रहा है, तो अलग-अलग रठ के मतलब नहीं है, ये practical subject नहीं है बहुत, इसको पढ़ने का तरीका अलग है, practical में एक line से भी फरक पड़ता है न, तो चीजे बदल जाती है things change completely, वो practical में, इसलिए जो लोग practical में अच्छे है न, उनको तकलीप जादी थेरी पढ़ने में, क्योंकि दिमाग लगाते है practical का, लिखने वाले ने इतने सोच के नहीं लिखा, जितना तुम सोच रहे है, और जबरदस्ती confused हो रहे है, तुमको ऐसा लगता है तुम बहुत अच्छा काम कर रहे है, नहीं, तुम खुद को confused कर रहे है, अब मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर अगर 90% पॉइंट सेम है, मैं तो चारी लिख, चार प्लस चार आठ लिखूंगा, थोड़े कम होगी थोड़े, जादा हो, कोई फरक नहीं बढ़ता, अगर मुझे क कोई पूछेगा कि सब सर्विस और्गनाइजेशन की कित्ती जानकारी खटा करना, कौनसी जानकारी खटा करना, वही चार बाते किसको सोचके, सर्विसेस को सोचके, चार बाते किसको सोचके, सर्विस और्गनाइजेशन को सोचके, सेम, थेरी पढ़ना भी नहीं है, वो च सारे पापड बेल दिये, ठीक है, I have been teaching for past 12 years, correct, मैंने सारी बातों को देख लिया है, I have myself rank holder भी रह चुका हूँ, और मैं fail भी हो चुका हूँ, correct, तो क्या, दोनों experience है, और fail भी final में हुए थे हमान, तो now, ये सब से मुझे पता है कि अब theory, खासकर audit में क्या करना है, apply this approach, इसलि इसको समझता क्या है, मेरको तो rank लाना है, मैं तो एक एक line, नहीं, अच्छा, किसी का दिमाग, this complete, this complete advisory, जो भी मैं class में बोलू, that is for 90%, 10% जनता रहती, और उनको पता रहता है वो उसमें है, जो दुनिया से अलग, एक बार पढ़ा कौमा के साथ याद, अपने बुआ जी का बेटा है, वो कौमा के साथ उसको सह भ्याद रहता, लॉयर एक गोल्ड मेडलिस, जब वो केस लड़ता, Supreme Court है, मेरसे छोटा है, Supreme Court में केस लड़ता, तो एक दम कौमा के साथ साथ, page number ये पे, ये paragraph में second line, तो जज भी बोलता, बहुत खतरनाक रखता है तेरे, भाई साब, उनके लिए एडवाइस नहीं है, ऐसे लोग डिप्रेशन में दालते हैं अपने को, पात साल पर तेरे बड़्डे पर क्या किया था, में हो क्या मालूँ, बराबर, अगर आप 10% में, I respect you, I respect you, बहुत ही बढ़िया, फिर आप वो एक पॉइंट कौन सा कम जादा है, वो सबसर्विस ओर्गनाइजेशन, सबसर्विस ओर्गनाइजेशन के लिए भी हम लोग टाइप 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 तो you have all the information, best source of information, आपको as an auditor और कुछ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर सिर्फ सर्विस और्गनाईजेशन की बात की है, किसको छोड़ दिया, सब सर्विस और्गनाईजेशन को छोड़ दिया, तो उसको हम लोग बोलते है कारवाउट रिपोर्ट, that is called as कारवाउट रि अगर करवाउट रिपोर्ट है, if there is a करवाउट रिपोर्ट, then you have to apply all the procedures which you apply for service organization, same you need to apply for sub-service organization, your work will increase multifold, और इसमें तकलीफ भी होगी, क्योंकि आपको ये पुरी जानकारी लेनी पड़ेगी, service organization के through, बात समझने है सब, आप भेजोगे SO को और SO भेजेगा SSO को, और पुरी जानकरी आएगी, it will become difficult, इसलिए कोशिश करनी चाहिए, आपके पास हमेशा inclusive report मिले, क्या मिले साब, inclusive report, is this point clear, exam में देखो साब ये question, आने के chance क्यो है, अच्छा question है, sub-service organization interesting है, नए कोर्स के study material में है, और ये दोनों old और new सबके लिए same है, इधर के उधर questions पूछ रहे है, MTP RTP साब, इधर का question उधर पूछ रहे है, उधर का इधर पूछ रहे है, audit में, I am blessed, ठीक है, 90% course is same, ठीक है, and they are asking questions also, ये exam में पूछाता है, study material, practice manual में है, बहुत अब due हो चुका है, आने के chances लगते है, last time it was asked is, आज से पात साल बात, पात साल पहले, में पंदरा के exam में time हो गया, अब अब due हो चुका है, अब कभी भी आएगा टपकेगा, ठीक है, जब ऐसा लिखा जाए, P17M मतलब practice manual, SM आपको मिले, that means study material, और जहां पर भी आपको आखरी में, R is RTP, November 12 RTP, May 12 MTP, में थेरा exam, ये PM मतलब practice manual, आखरी में में आखरी में is mock test paper, R is RTP, is this point clear, ठीक है, E मितलब exam, E means exams, जयान देंगे, ना लिसन, ऐसे 450 बताता है, गलतिया, गलतिया क्या होती है, that is miss statement, किसको सम्झाए साब, miss statement, वो हम को सम्झाता है, what do you mean by miss statement, क्यू होती है, गलतिया और गलती मिली तो क्या करना, गलती मिली तो क्या करना, चाहिए, let's see, so question यहाँ पर है, what are the sources of material misstatement, what are the sources of misstatements, देखे, बहुत आसानी से, यहाँ पर भी एक flow है सब, listen, गलतिया क्यू होती है, उसके sources पूछ रहा है, they are asking you, sources of misstatement, गलतिया क्यू होती है, बहुत आसान, number one, गलतिया होती है, financial statement है, because of omissions, March के महने में हमारे हाथ से purchases record करना छूड़ गये, कुछ purchase हमारे हाथ से छूड़ गये, पहला reason क्या सब, omission, transactions का छूड़ जाना, दूसरा, transaction record हुए, in accuracy, in gathering और processing data, अरे purchase बुक किया, quantity गलत कर दी, rate गलत कर दिया, expiry का date गलत कर दिया, inaccuracy in gathering और processing data, data, गलत data input किया, गलत उसकी processing हो गई, double booking हो गई, कुछ transaction छूड़ गये, quickly, पहला reason क्या है, omission, उसके बाद record हुए, लेकिन inaccurate gathering, उसके बाद processing, अब आखरी में, ठीक है, नहीं, अब उसके बाद में, selection and application of accounting, numbering करेंगे अब, 1, 2, accounting policy गलग कर दिया, अरे purchase तो सही किया था, लेकिन लीफो लगा दिया, selection and application of accounting policy में, गलती के वज़े से misstatement हो गया, और अब आखरी में, unreasonable estimates, आपको बता है, NRV कैसे नहीं कलता है, finished goods का NRV is equal to net selling price, yes, no, finished goods का NRV कैसे नहीं कलता है, net selling price, that is selling price minus selling cost, इतने competitive market में, बोलते है, selling cost zero, unreasonable estimate, ऐसे कैसे selling cost को zero ले सकते हो, unreasonable estimate, ऐसे कैसे provision for doubtful date को zero ले सकते हो, unreasonable estimate, गलती होती है क्योंकि management क्या लेता है, unreasonable estimate और आखरी में, incorrect accounting estimate, because of overlooking और misinterpretation, जल्द बाजी में, जल्द बाजी में overlooking के वज़े से, misinterpretation, overlooking, क्या क्या क्या, सिर्फ WIP की height देखकर percentage completion निकाल दिया, ऐसा थोड़ी होगा, सिर्फ height देखकर थोड़ी आप percentage completion निकाल लोगे, overlooking, जल्द बाजी में काम कर लिया, सिर्फ ऐसी देखा के कितना दिखरा है stock, इतना होगा मान लो, overlooking बोलते इसको, that is overlooking, या फिर misinterpretation, court का judgment आया, पहले इस पे, हम compensation cancel करते है, zero कर दिया, आकरी page में लिखा है, नया compensation इतना है, उसका क्या, misinterpretation of the facts, let's please, source of information, पहला, omission, या तो omission हुआ, लेकिन बुक हुआ तो, inaccurate gathering और processing, या फिर apply क्या क्या, selection application of accounting, policy, या फिर estimates कैसे, unreasonable, या फिर क्या है, overlooking and misinterpretation, sequence में है, पहली चीज़ा बलत हो जाना, उसके बाद data में गलती हो जाना, या फिर उसके बाद policy में गलती हो जाना, या फिर उसके आद आखरी में, estimates, unreasonable, या overlooking, misinterpretation होना, आपका जो accounting का flow है, उसमें थे ये पूरे, बस समझ लें के सब, accounting का जो flow होता है, उसमें था, आए, concept खत्ब होना, लंबी सास लेने का, next concept पे चलने का, ठीक है, concept नमबर 58.0, 67, तो हम लोग ने अभी तक देखा, कोराइट प्रसेज़र कौनसी सीरीज साब, 400 सीरीज, ना लिसन, बहुत ही, अब ऐसे 500 में, बहुत बहुत जादा famous question बार-बार लगातार ये पूछा जाता है, अगर management ने expert को appoint किया है, ताकि वो accounting में मदद करे, that is management expert, हमने appoint किया है, ताकि audit में मदद करे, that is auditors expert, management expert से कैसे deal करना, that is essay 500, auditor के expert से कैसे deal करना, that is essay 620, now listen, बार-बार ये पूछा गया, ठीक है, और अगर question silent हो, तो मान लेना, management expert की बात कर रहे है, और 500 लगा देना, अगर question सिफ expert, लेकिन बेटा management expert होगा, तो उससे कैसे deal करना का लिखा है, 500 में, बाहर वाले से कैसे लिखाना लिखा है, 620 में, लिखा नहीं है कुछ क्या करेंगे, assumption, हमेशा क्या मानेंगे, management expert, unfortunately, अलग essay है, लेकिन famous ज्यादा ये है, now listen, बहुत आसान, तीन steps है साथ, कित्य steps है, तीन, essay 500 बोलता है कि, हम लोग blind reliance करने वाले नहीं है, तीन steps perform करेंगे, step number one, पहले तीन steps लिखे हुए है, ये three steps, पहले तीन steps लिखे हुए है, कि भाई कौन से तीन steps होंगे, तो answer लिखने का तरीका है, पहले प्यार मौबबद से तीन steps लिखो, फिर उसके बाद एक-एक step को explain करो, length बढ़ जाती है, ठीक है, this is step one, step two, step three, ठीक है, ज्यान देंगे, सबसे पहले, अगर आपको बंदे पे भरोसा करना है, अगर आपको बंदे पे भरोसा करना है, अगर आपको बंदे पे भरोसा करना है, तो step number one, आपको चेक करना पड़ेगा, सामने ले का, competence, capability और objectivity, competence मतलब सामने वाले का, knowledge और skills क्या है, knowledge and skills क्या है, qualifications क्या है, बंदे ने कितनी मेहनत की है, क्या, कोई भी देख, common sense, पहले क्या आपने करता है, qualification, आपने करता है, qualification, ठीक है, knowledge plus qualification, उसके बाद में, experience और market में, reputation, कितना knowledge है, qualification है, उसके बाद में, क्या उसका experience है, और क्या उसका market में, reputation है, उसका competence देखना है, capability, capability मतलब, क्या उसके पास में, time है, क्या उसके पास में, team है, क्या उसके पास में, equipment है, क्या वो हमारी language को समझता है, is he capable of performing the work, capability, और तीसरा है साब, objectivity, objectivity मतलब being unbiased, English is a funny language, objective का मतलब, goal भी होता है, लेकिन यहाँ पर मतलब है, being unbiased, ना जुकेंगे, ना बिकेंगे, जुकना नहीं है, और बिकना नहीं है, pressure में जुक करके, गलत report नहीं देंगे, और लालच में भी गलत report नहीं देंगे, that is objectivity, सर, independence से अलग कैसे है, independence मतलब, legally, personally, professionally, dependent नहीं होना, अगर आप legally, personally, professionally, dependent नहीं हो, तो it improves objectivity, समझ रहे क्या, independent रहने से क्या improve होता है, objectivity improve हो जाती है, इसलिए statutory auditor should be independent, plus objective, but intern auditor is only supposed to be objective, he cannot be independent, बास समझ रहे साब, इसलिए इंडिपे, कोई बच्चा लिख दिया यापे, independence सक्टे आना, management ने अपॉइंट किया, किदर से independent, independence ने सिफ क्या आएंगा, objectivity, सर मैं तो क्या कर रहा था, और जादा आना चिया, objectivity and independent, तो वह बहुत बढ़ी है, ध्यान देंगे, quickly step number one, क्या देंगे सब, competence, उसके बाद, capability, उसके बाद, objectivity, कैसे समझेंगे, हम लोग जाकर देखेंगे, कि बंदे ने क्या qualifications, obtained किये, कौन से उसने qualification, obtained किये, ठीके qualification के बाद, उसका knowledge देखना है, उसने कितने books लिखे, उसने कितने articles लिखे, पहले बंदेओ क्या मिलता है, qualification, qualification की बाद में, और उसने मेहनत किये, knowledge, क्या मिलेगा आपके books लिखेंगे, articles, और कैसे वो लिखाया वहाँ पे, qualification समझेंगा, competence है क्या, books, articles, समझेंगा competence है क्या, और मेरे दिमाग में एक सीक्वेंस में, पहले इसको qualification में इकाला होगा, फिर उसने books और articles लिखे होंगे, और जानकर इखटा करना है, समझना है उसके कितना knowledge है, go and meet and discuss with him, आप discuss करिए, अगर आपका personal experience से पहले का, पहले क्या साब, personal experience, दो साल पहले काम किया था मैंने इसके साथ, वो personal experience काम लाजी, नहीं होंगा तो जाके क्या करिए, discuss करिए, एक काम कर सकते साब, do one thing, discuss with another auditor, another expert, कि ये बंदा knowledgeable है क्या, तू तो available नहीं है, लेकिन ये बंदा knowledgeable है क्या, अगर आपको समझना है कि बंदा competent है क्या, और capable है क्या, और objective है क्या, पहले क्या मिले होंगे उसको, qualification वो देख लो, फिर क्या लिखे होंगे, books and articles वो देख लो, अगर आपका खुद का personal experience है, वो देख लो, नहीं है तो जाए क्या करो, discuss करो, step number two, भाई साब, उसका अगर काम चेक करना है तो खुद को थोड़ा सा knowledge होना चीए, actually check करना है तुमको पता होना चीए, actually field में होता क्या है, you should obtain understanding of the field of the expert, you should have some understanding and knowledge of the field of expert, कुछ तो जानकरी ले लो, पुरानी फाइले लो, तो में दिमाग में वो भी sequence में, पुरानी फाइले पढ़ लो, नहीं है पुरानी फाइले, कोई छोटा मूटा सेमिनार अटेंड कर लो, सेमिनार भी नहीं है तुमारे पास, एक काम कर, जो गौड़ फाद है ना, इस industry में है, दूसरे ओईटर से बात कर ले, सबसे आसान खुद की, पाइले पढ़ ले, और महत करनी है तो, सेमिना दटिन कर ले, कॉन्फरेंस और करना है तो, दूसरे ओईटर से बात कर ले, अरे किसी भी एक्सपर्ट को, कॉमन सेंस है पहले क्या लगता हूँगा, डेटा, जैसे अगर मैं किसकी बात करूँ, एक्चुरी की, पेंशन कालकुलेशन है, क्या है सब, पेंशन कालकुलेशन, उनना है कंपनी में स्कीम है, पर इच यहर कंपलीटेड, यू विल गेट वन परसन अफ दे सालरी, एज मंथली पेंशन, बंदे के अगर, पचास साल पूरे हो गए, तो 50 परसन अफ दे मंथली सालरी, लास्ट डाउन सालरी उसको क्या मिलेगा, पेंशन, जब तक वो या उसकी स्पाउस, या उनके स्पाउस जो है, वो जीवित है, और साथ में मेडिकल एक्सपेंसेज भी मिलेंगे, बाफ, अब ये बैट के साब हमको सोचना पड़ेंगा, कितने लोग हमारे साथ, रिटार्मेंट तक चलेंगे, कब तर चलेंगे? रिटार्मेंट तक, अब जो लोग रिटार्मेंट तक चलेंगे, उनकी लास डॉण, सालरी क्या होगी? What will the rate of growth of salary? Rate, रे सब लोग मेरे साथ है, what will be? Rate of growth of salary. इजब छोटोटे सवाल पूछूँँगा, जवाब देते रहना, concentrate नहीं करना पड़ता फिर, पहले समझना पड़ेंगा कितने लोग हमारे साथ continue करेंगे, फिर उनका rate of growth of salary, उससे मिलेगा last one salary, फिर देखना पड़ेंगा कितने साल जियेंगे यह और इनके spouse, medical, cost कितने होंगे, आपको outflow पता चलेगा, क्या पाचलेगा, outflow, फिर उसका निका अरे भाई सा, वित्ते calculation करना है ना, किसी भी estimate को पहला लगता है, data, तो आपने जाके पूछना है, ओ भाई, actually, तेको data कहां से मिला, कौन सा data तुने यूज के बता तो, I will check whether employees data is complete and accurate, is it complete, accurate, relevant, इसी company का data चाहिए, सबसेटरी का नहीं, relevant data होना चाहिए, relevant मतलब suitable, relevant मतलब क्याता है साब, suitable, ओ भाई, budgeted data नहीं चाहिए, actual salary चाहिए, why budget when you have actuals, हाँ भाई, data complete है, data accurate है, data relevant भी है, अब जो assumptions है, कहने पड़े साब, assumption, salary क्या rate से grow कर गीज़, assumption, last round salary is a, assumption, inflation rate is a, assumption, mortality rate is a, assumption, discounting rate is a, assumption, assumption, जो method आप लगा रहे है, जो मैंने method आपको बता है, उसको PUC method बोलते है, project unit credit method, यह जो assumptions and methods है, यह जो assumptions and methods है, ठीक है, assumptions and methods should be reasonable, practical life से जुड़े वे होने चाहिए, reasonable, acceptable होने चाहिए, generally ऐसे चीज़े होती है, वो rate assume करो, history से match होना चाहिए, दूसरे industry से match, दूसरे company से match होना च यह industry के data से manager, इस शुडबी रीजनेबल and it should be again relevant, अगर मैं cement industry में चल रहा हूँ, तो cement industry का data उठा के लाओ, textile को मत लगाओ, बास समझ रहे हैं सब, assumptions और methods कैसे ने चाहिए, reasonable and relevant, बहुत बढ़िया है, data के बाद assumptions, data के बाद assumptions किसमें भरते है, methods में, समझ रहे हैं, मेरे लेता होगा, दोनों को भरता होगा, किसमें, method, एक formula में भरता होगा, report निकलती होगी, report भी कैसी चाहिए, relevant चाहिए, और reasonable, relevant, वाई साब, AS 15 के हिसाब से, और India's कौन सा, ठीक है, 19 के हिसाब से, ठीक है, AS 15 और 19 के हिसाब से, वाई साब, वो जो हिस जाती है, वो पूरी accounts में जाती है, वो तेरी report में दिख रहे है, तो तेरी report में लेकिया है, relevant, ए शुट बी reasonable है, plus minus 5% बोलता है, चल मान रूंगा, reasonable है, plus minus 50% useless है तेरी report, इतना काम तो मैं भी कर लेता, बोले, तू का यह का expert, बास समझ रहे है साब, तीन steps में पूरा जवाब उतरना चीए, step number one, step number one, competence, capability, objectivity, step number two, obtaining, understanding the field of expert, step number three, evaluate the work of expert, पहले क्या, data, फिर क्या, assumptions, फिर क्या, methods, फिर क्या, report, वो फो फो तेरी निक मेमरी में ये डिग्राम फिट होना चीए, और इसको रहे चांसर लिखना चीए, इस पूंगे, इस पूंगे, तू क्या, तू क्या, तू क्या, तू क्या और आप बता दीजे, ब्रेक को तो मेरे ख्याल से, ब्रेक तब लेना चाहिए, अभी तो, ठीक है, तो, श्रद्धानु सार, we started at 12, ठीक है, तो मेरे इसाब से, जो पहला ब्रेक होना चीए, वो दो से तीन के बीच में, correct, धाई से तीन के बीच में, अब भी थोड़ी, कौन बोला रहे, नहीं, श्रद्धानु सार, किसी को अगर, ठीक है, इमर्जन्सी है, प्लीज टेक और वॉलेंटरी ब्रेक, correct, तो, वील टेक फर्स ब्रेक, आट 2.30, धाई बजे हम लोग पहला ब्रेक लेंगे, मतलब मेंटली प्रिपेड रहता आदमी, तब तक पढ़ने है, मैं तो कब मिलेगा, कब मिलेगा, कब मिलेगा, ड्यान देंगे, नौ लिसन, concept number 60, concept number 60, alert रहे, जितना grasp कर सकते, grasp करिये, क्या कर पड़ा सब अभी तक, पहले क्या दा, core audit, process, 400, that was service organization, 450, that was misstatement, 500 was audit evidence, उसमें हम लोग नहीं कर बड़ा management expert, now 501, listen, कैसे जानकर इखटा करना, तो पहला focus करता है, साने, जो हम देख रहे है, इतने बार पूछा गया है, अति-अति, important में हो, अति-अति ततकाल में से, अति-अति important है, आपको सवाल पुछा आता है, बच्चों को सवाल पुछे, जो जवाब, अच्छाइक पूछाइक पर्चेश करना चाहिए, जो मन में आता है, इनवेंटरी से रिलतेड सब छाप देते, कॉस्ट का फॉर्मूला ऐसा होना चाहिए, रॉम बटेल शुट भी देर, लेबर शुट भी देर, ओवरेड शुट भी देर, कॉस्टिंग बराबर है क्या, प्राक्टिकल लाइफ में जो किया सब चाप दिया, ठीक है, नमबर, अभी यहाँ पे, और एक बात देकी थी, फिजिकल वरिफिकेशन, अगर एक्जिस्टेंस और हर बच्चे को पता था, प्रॉब्लम कहा हो गया, उसको यह नॉलेज नहीं दिमाग में था, कि यहाँ इसे भी इत्ता लिखना पड़ता, हाउट परफॉर्म फिजिकल वरिफिकेशन, बहुत सारा नॉलेज लेके बैठ कभी-कभी तो इत्ता मसा अनॉलेज है, सर, बीच में का दूसरा और आठवा कोश्टन देखोगे न, content same मिलेंगा, it is a similar, और वो ही कोश्टन का answer दूसरे बार लिखने को बोलोंगे न, कुछ और मिलेंगा, इसलिए मैंने आपको बुला, whenever question comes, you should do memory search, क्या मैंने ऐसा question पहले पढ़ाया और exactly क्या बाते पढ़ी थी, मैं वो recollect करने की कोशिश करू, उससे मिलता जुलता मैं answer लिखू, और मैं आपको बता रहा हूँ, आपके 30 मांग के MCQ है, एक घंटा उसको दो, 25 नमबर तक वहाँ तक निकालने कोशिश करो, 70 मांग का, 70 मांग का आपका descriptive होता है, एक्स्ट्रा पकड के कभी-कभी 88 मांक का होता है, एक्स्ट्रा पकड के descriptive बोल रहो हूँ है, 88 में से 38 को जान दो, 38 मांक जान दो, 40 मांक जान दो, अगर 50 नमबर के question भी बराबर आते है, पचास में से पूरे नहीं मिलेंगे, 50 में से 80 परसेंट, कित है, 40, 25 उदर के, 40 इदर के, अगर किसी को 88 मांक में से 50 के भी question आते है, point is, सही answer होना चाहिए, having masala answer of 70 marks, it is better to have good answers of 50 marks, मैं ये नहीं बोल रहो, बाकी solve मत करो, बट पचास नमबर ऐसे हो नहीं चाहिए, जो मुझे अच्छे से आते हो, पचास तो बहुत हो गया सहाब, पचास छोड़ो, 40 ही अगर आते हो, अच्छे के, 40 भी अगर आते हो, तो 40 का 80 परसेंट कितना हुआ, 32, उदर के 25, इदर के 32, बराबर 57, good enough, तो चाहिए ही नहीं, आसुई आ जाएंगे, इतने मिलगा तो, और किसी को चाहिए तो उसको भी देटेंगे, लेले बेटा, इतने की जवरत नहीं है, बराइम सेंग, है, having knowledge, perfect knowledge, this is the kind of question, this is the kind of, और यार, institute से क्या चाहिए हो, इतने बार तो पूछ लिया, अभी भी अगर आप ये सवाल पूछ रहे हो, उसका जवाब नहीं दे रहे हो, perfect, तो और कितना easy बनाएंगे paper, औ और मेरा पिछले बार का analysis है अभी, वो मैं दालता हूँ, एक-एक source कहा से, 50 to 60, तब एक, मैं को old course है कि न्यू को से याद नहा रहा, 88 marks में से 18 mark के question, अगर आप निकाल दो, 18 mark के, तो आपको 70 mark का, ये question bank के इसमें से, और ये question bank, अपने ऐसे नहीं, institute के material के, 70 mark का paper यहाँ से और का चाहिए, मतलब मैं बता रहा हूँ, कि institute is asking from their material only, and if you still feel question is new, ऐसे बच्चे कभी भी आके बोलता है, जन्रल कोस्टन था, जन्रल नहीं था बेटा, जन्रल नहीं था बेटा, चलो एनिया, what I am saying, you should know, questions के perfect answer पता हूँने चाहिए, now यहाँ पे, जयान देंगे सब, existence of the inventory, आप कैसे पता करेंगे, तो बहुत आसान, तो क्या लिखा है वहाँ पे, आसान जा steps, you should collect sufficient appropriate evidence for existence of inventory, and how you will get the sufficient appropriate evidence, through physical verification, through physical verification, perform करना किसकी जम्यादी है, management, you are supposed to go and attend, यही पे गल्ति करते, we should perform physical verification, it is management who is supposed to perform physical verification, we are supposed to attend physical verification, अब क्या करना सुनो, step number one, करना क्या है, चार बात लिखे, common sense, मैं खुद को imagine, मैं आपको हर जगा बताते जाओंगा, सिभा आप वो follow करते जाओ, आपको imagine करना है, सुबा आड़ बजे का time है, बहुत बड़ा factory gate है, open वहाँ, 100 meter चले, left में, एक बहुत बड़ा go down का gate है, तीन लोग खड़े वहाँ पे, यह लोग helmet पैन के, और flora sun clerk का jacket प करने की, evaluating management's instruction for physical verification, तो बोलता है साब, पहला काम, हम लोगों ने रात को 12, रात की shift cancel कर दी, 12 बजे production बन, उसकी बाद कोई production नहीं हुआ है, inventory का movement रोग दिया है, ना कोई stock जा रहा है, ना कोई stock आ रहा है, गेट के बाहर पूरे factory के जो truck से बाहर खड़े, raw metal के, inventory movement is stopped completely, good, physical verification क के लिए एक आदमी एचो से आया है, एक आदमी यहां पे लोग बाहर है, और एक आदमी expert है, fantastic, तर यह तीन equipment यूज करने वाले उसको calibrate कर दिया है, zero बहुत बढ़ी है, आप लोगों की जबर्दस तयारी है, evaluate management's instruction for physical verification, यह पहला point, evaluate management instruction, ठीक है, आप बढ़ी है, आप next is, observe कि आप लोग कैसे इसको implement कर रहे है, आप बराबर counting करके लिख रहे होना, जब आप लिख रहे हो तो pen से लिख रहे होना, ऐसा तो नहीं है, pencil से लिख कर बाद में change कर रहे हो, sheet complete होने के बाद में उस पे sign हो रही है, senior की, बोले done, observe करो counting कैसे कर रहे है, तीसरा, perform test count, perform test count test count, test count perform करेंगे, लिखा है, management को करने तो 100% counting, आप क्या करो, test count, अरे आपने count के ना भी, कितने item थे, 18, मैं दिखना जाता हूँ, मेरे से भी 18 हो रहे है, हाँ, हाँ, match हो रहे है, कुछ चीज़े मैं, मैं dip लेता हूँ, मैं dip लेता हूँ, मैं dip लेता हूँ, इत्ता ही dip आ रहे तो आप test basis पे test count आप perform कर लिजे और आखरी में inspect inventory, damage, defective, slow moving तो नहीं है, बस ये चार चीज़े करनी पड़ती, कुछ और नहीं लिखना पड़ता, पहले आगे क्या evaluate करेंगे, management's instruction for physical verification, आपकी क्या तयारी है, बोले आप चलिए आगे बढ़िए साब, imagine करना है, आप आगे बढ़िए, हम क्या करेंगे, observe, observe करेंगे, how management is, how staff is implementing the procedures, फिर बीच हम लोग क्या करेंगे, test count करेंगे, और test count करने के बाद ही हम लोग क्या देंगे, inspect the inventory, कि कोई damage, defective तो नहीं है, ये करने के बाद, भई बहुत बढ़िया physical verification हुआ है, बहुत बढ़िया, दिल खुश हो गय step number two, अब आप क्या करिए, collect all the information, collect all the stock sheets, physical verification से कितना stock निकल के आ रहा है, actual records में कितना stock है, दोनों को compare करना चाहिए, whether there is a discrepancy, अगर difference है तो management को बोलो, उसको adjust करेंगे physical verification करके रुख थोड़ी, attend करके रुख थोड़ी जाएंगे, देखेंगे physical verification में कितना stock है, records में कितना stock है, दोनों को compare करके देखेंगे, कोई discrepancy तो नहीं है, adjust करवा देंगे, बास समझ है, it is useful for both, ये procedure use करके, आप test of control भी कि उनका physical verification system बराबर है कि नहीं है, ये भी check कर सक सकते हो, suppose ये लोग हर अफते stock count, ये उनका internal control system है, ये उनका internal control system है, तो 501 की procedure लगा कि मैं check कर लूँगा, उनका stock counting का तरीका बराबर है क्या, yes, no, और यही लगा कर मैं check कर सकता हो, year end पे inventory बराबर है कि, नहीं है, it can be used for both, test of, controls and substantive procedure, ये समझाए क्या, company का system है, हर अफते physical verification करवाना और मुझे देखना है कि physical verification operating effectively or not, मतलब मैं क्या कर आँ, test of control, मैं 501 की मदद ले सकता हो, 31st March की inventory देखना है, बराबर है कि नहीं, फिर मैं 501 की मदद ले सकता हो, it can be used for both, कि उनके system बराबर है कि नहीं, और inventory बराबर है कि नहीं, बास समझे सब, yes, no, yes, no, कौन साइसे पढ़ रहा है, 501, उसमें क्या पढ़ रहा है, checking existence of inventory, अब पांचमा question हो गया है, अभी अगला question है, उसमें numbering किये मैंन, उसमें अगला question numbering किये, ध्यान देंगे, कभी-कभी आपको ऐसा देखने हूं मिलता है, reasons है, physical verification is impractical, physical verification is impractical, बाई साब, वो nuclear raw material है, radiations निकल रहा है, उसके contact में है, तो cancer हो जाता है, it is dangerous, ठीक है, dangerous है, साब वहापे जाना, it's not safe, जंगलों में है, नक्सलेड आसपास घूमते रहते हैं, किसी को भी उठा के लेके जाते है, वापस बेचते भी नहीं, it is not safe, अंटार्टिका कमें है, बोले, सिर्फ 50% chances है, helicopter crash होने के, 50% chance है, probability, बोले 50 तो है, भाई मरने के भी 50, वो भी तो सोच, तो भाई साब, कभी-कभी, because it is not safe, because it is very difficult, और it is time consuming, और it is very costly, हम बोलते है, यह physical verification करना जम नहीं रहा है, safe नहीं है, nature and location के, nature of inventory, location of inventory, it is not safe, या फिर time बहुत, या फिर difficult बहुत है, या फिर क्या है साब, difficult, या तो time बहुत, जादा, या cost, क्या करना चाहिए, देखो number one reason समझाओ, ऐसा अगर हो, तो आप alternative procedure लगाओ, क्या लगाओ साब, alternative procedure, साब alternative procedure है न, physical verification अटेंड करना यही एक तरीका थोड़ी है, there is a alternative, तरीका है, बोले कैसे, कई alternative तरीक है, आप देखो, उस location के आपस document है, opening कितना था, कितने goods बेजए, कितने goods बेचे, आपको क्या मिल जाएंगा, closing, documentary evidence देख लो, क्या देख लो, documentary evidence, reconciliation मना लो, opening plus purchase minus sales equal to closing, documentary evidence देख के रिको देख लो, एक काम करो, सब्सेक्वेंट सेल देख लो, are you getting this point, yes, no, आप सब्सेक्वेंट सेल देख लीजे, फिर एक काम कर ये, इस inventory को पिछले 3 साल से compare कर ले, इतना ही है क्या, अरे, match हो रहा है, यार, इतने सबूत मिल गए, सब सही लग रहा है, you perform alternative procedures, और भी तरीके है, अगर alternative procedure आपको सही देदे जानकारी, तो बहुत ही बड़िया, अगर आपको सही जानकार यादे बहुत बड़िया, आप खुश हो जाएंगे, लेकिन अगर जानकारी नहीं दे पाए, तो सबूत की कमूँ मेंस होगी, अगर जानकारी करेंगे, और बहुत जादा इन्वेंटरी तो disclaimer देना पड़ेगा, you have to modify in as per se 75, बात समझी किसाब, पहले क्या बताएंगे, reasons क्या है, और अगर है तो क्या perform करो, alternative procedures, सबूत नहीं मिल पाए तो modify, फिर उसके बाद, ठीक है, इसी principle को उन्हें दोहराया है, repeat कि रिपीट, उसी को आखरी में repeat पूरा, मतलब concise करके फिर से बता दिया, एक दो लाइन में, और ऐसा क्यों होता है, वो मैं आपको बताऊँगा, वाई इस हैपन्स, नहीं जो sequence मैं बोल रहा हूँ, मैं आपको बता दिता हूँ, बच्चे पूछते सर आपकी sequence लिखेंगे तो मैंने अब यह देखा है कि paper कैसे check होता है, और paper checking कैसे होता है, बंदा सोच भीर कैसे, तो कोई बच्चों का यशे बताता है, उसका answer क्या है, वो समझता है, वो समझता है, वो समझने के जब उसको question answer समझ में आ जाता है, फिर वो question बच्चे का एंसर पढ़ता है और यह सोचता है कि जो points expected थे वो लिखे क्या। No one sees word to word match हो रहा क्या sentence match हो रहा क्या। Sir मेरे को answer नहीं मिले क्यों मेरी language बराबर नहीं थी। PM से एकदम word match नहीं हुआ किसी का नहीं हो सकता कोई रख के इतना लिख नहीं सकता। तुने points ही नहीं लिखे पताएगा है तुने मसाला answer लिखा। तुने यह ऐसे पूरे points लिखे करके नहीं इसले marks नहीं मिले। आपको ऐसा लगता है मेरी सी language बराबर नहीं है तो मुझे marks नहीं मिल रहे है। अरे बेटा language नहीं तेरे points ही बराबर नहीं है। और exact लिखना तो possible ही नहीं है किसी का। और check होता है नहीं पेपर ऐसा वो कोई robot थोड़ी है। 30% match words, 40% words match, 50% word match, exact word match, कभी आपको ऐसा लगता है कि paper ऐसा check करता हूँगा ऐसे बाजू में रख्या। ऐसा होता है कि अरे ऐसा नहीं होता है। इंप्रैक्टिकल है, इसको बोलते है honest wrong belief, you are honest, but you have a wrong belief. ठीक है वो गलत आपके दिमाग में फितूर है, points आपने नहीं लिखे, इससे मांक से मिला। फिर बाद में concept समझाना पड़ता है, 5th number का, तो आपको जैसा मैं बता रहा हूँ, जैसे याद रखा वैसे लिखेंगे, जैसे याद रखा वैसे लिखेंगे, सारे points आने चाहिए, that is important, वो इत्ते बार answer को पड़ता है कि उसको दिमाग में points आते हैं, जैसी सही point दिखा, tick, अजिए अधर, यह point बराबर है, यह point बराबर है, यह point बराबर है, जैस तरीके से काम करता है, उसको sequence से कोई मतलब नहीं है, उसके दिमाग में इसाई बाता है, point सही है क्या, point सही है उसको tick करते आता हो, now listen ऐसे दोसों में एक general principle लिखा है, क्या बुला है कि dear auditor ऐसे कई मौक्य आएंगे कि जब चीजे safe नहीं हो difficult time and cost, difficult time and cost, safety छोड़ दो difficult time and cost, audit process करना बहुत difficult हो, time बहुत ज़्यादा लगे और खर्चा बहुत ज़्यादा लगे, ऐसे इसमें एक बात हम मानते हैं alternative process लगाना चीए, लेकिन सोचो, अगर कोई material item है, क्या item है, material item, कोई अगर material item हो, बहुत बड़ी चीज़ हो और alternative procedure possible ना हो, तो auditor ने वही procedure को perform करने के बारे में सोचना चाहिए, उसने छोड़ना नहीं चाहिए, यह general principle लिखा है, कहाँ पैसे, दोसों में, अगर item क्या हो, material, और क्या possible नहीं है, क्या possible नहीं है, alternative audit procedure, तो उसने वही procedure जो difficult है, time consuming है, costly है, वो करना चाहिए, यह general principle दिया है, ऐसे दोसों में, बात समझ रहे हैं, तो बोले हैं ठीक है, एक दम relevant point लग रहा है उनका, हर जगा possible नहीं है, possible नहीं है, qualified disclaimer दे दो, ऐसा करना न नहीं चाहिए, हवाल लगी के भई, किटी, क्या समझाएंगे, reasons, पहरे क्या समझाएंगे, reasons, why inventory counting is impractical, it is not same, it is not safe, it is not, it is difficult, time consuming या फिर, costly, क्या perform करो, alternative procedure, सबूत में आ तो ठीक में तो क्या करो, modify, ठीक है, फिर उसी को और brief में explain किया है, और आखरी में general principle लिखा है, कौन स वही procedure को perform करने की कोशिश करनी चाहिए, now, last thing in SA501, then you start, third party के पास talk है, तो क्या करेंगे, क्या बुला समझाएंगे, third party, आप सब लोग के words, एक second में सब लोग बुलेंगे, external confirmation, लेकिन 5 मार का answer है, फिर question general था, ठीक है, listen, क्या बुला है, अगर third party के पास है दो चीज़े, बले क्या करना पड़ेगा, confirmation, क्या करना पड़ेगा साहब, confirmation, आप external confirmation था, third party को पूछो, कि सही में आपके पास में इतना stock है, क्या, इतना stock है, इतनी quantity है, इतनी उसकी value है, यह आप बता दीजे, confirmation लिजे, बहुत ज्यादा मेहनत करनी है, तो एकदम आखरी है, आप एक काम करिये, inspection करिये, क्या करिये, inspection, और उन दोनों के बीच में का एक है, other audit, procedure, क्या बोला साहब, other audit, procedure, stand, एकदम simple बोलता है, सबसे आसान काम करना है, क्या करो, excellent information, बहुत मेहनत करनी, क्या करो, inspection, परसनी जागे क्या कर visit, या फिर उन दोनों के बीच में क्या perform करो, other audit, procedure, अब आपने बताना चाहिए, कि ऐसे तीन चीज़े, अब वो समझाते है, confirmation करना है, तो क्या लगा पांसो, पांच, inspection कैसे करना, अभी समझा क्या है, physical verification में inspection कैसे होना होता है, वो अभी समझा क्या है, अब आपको क्या है, other audit, procedure, जान देंगे, बहुत आसान, वापस सबसे आसान से sequence में, इन्वेंटर किसके पास है, किसके पास है, third party, सबसे आसान, confirmation, सबसे मुश्किल, inspection, उसके बीच में का, other audit, procedure, अब other audit, procedure, other audit, procedure में सबसे आसान, अगर आपको third party के पास stock देखना है, मेहनत कम करनी है, सिर्व documents देख लो, inspecting documentation, कितने goods गये, कितने goods आए, difference उसके पास बचा होगा, इतना देख लो, उतना काफी है, मेहनत और करना है न, confirmation लो, किस से, other parties, तो other parties मतलब third party नहीं, जो agent ने stock भीजवाया, जो transporter ने stock लेके गया, cnf agent जो है, जिसके warehouse में सामान रखा हुआ है, यह सब other parties है, उनसे क्या मंगवा लो, confirmation, और मेहनत करनी है तिरको बेटा, एक काम कर, वो जो third party का auditor होगा न, third party का auditor जो है, उससे report मंगा ले, suppose वो service organization है, कौन है, service organization, तेरे लिए वो contract manufacturing करता है, क्या करता है, contract manufacturing, job work करता है, उसके auditor से report मंगा ले, obtain another auditors report, service organization, auditors report, वो report मंगा ले, type 1, type 2, और मेहनत करनी है, ठीक है, arrange someone, किसी को arrange कर भई, किसी को arrange कर जो तेरे भी आप में जाए, क्या कर सके, मेहनत, या फिर तु खुद क्या कर ले, attend, second, ध्यान देंगे, let's freeze, third party के पास में stock है, पहले general बताते, पहले क्या बताते, general, अब सुनो, essay में ऐसा क्यों होता है, bare standards on auditing देखे आपने, सुनला भी, ठीक है, I am working on different system, bare standards on auditing कभी देखोगे अगर आप, तो, पहले introduction होता है, क्या होता है, introduction, क्यों आया यह standard है, बकवास, कुछ काम का नहीं हमारा, exam point of yourself, ठीक है, फिर और ने, यह standard पढ़के, उसने क्या objectives, उसके objectives क्या as per this standard, क्या उसने achieve करना चाहिए, वो भी कुछ काम का नहीं, definition, कुछ काम के नहीं, कोई question नहीं आते है, जन्रली उससे, जन्रली उससे कोई question आते है, नहीं है, सबसे मुद्दे की बात, सबके notes और institute जहां से चीजों को पकड़ता है, वो होता है, requirement section, standards on auditing में आता है, क्या है सब, requirements section, हर standard का एक, दो, तीन पेच का होता है, वो requirement section, मतलब कौनसी चीज़े, what are the requirements of the standard, auditor ने क्या करना चाहिए, क्या process perform करनी चाहिए, क्या activities perform करनी चाहिए, अब requirement के इसमें लिखा होता है, बार-बार, for more explanation, refer, paragraph number A4, A5, A6, और नीचे 20, 25, 30, कभी-कभी 50 page का explanatory material होता है, क्या होता है, explanatory material, अभी आपको बढ़ाता हूँ, इसलिए आपको standards के answer में ऐसा देखने को मिलेगा, कि जैसे उपर पहले इन्होंने बात की थी, उपर इन्होंने पहले बात की, confirmation, किसकी बात की, confirmation, inspection, और फिर other audit procedure, requirement में हित्ता ही लिखा है, जो explanatory portion है ना, उसमें लिखा है, confirmation किसके साब से हो, ऐसे 505, other audit procedure में ये काम करना चाहिए, ये कहां लिखा है, explanatory, इसमें बहुत बार answer में आपको मिलेगा, कि पहले आपको एक overview देता है, और उसके बाद में detail में explanation होता है, फिर आपको समझेगा, ओके ये repeat क्यों हो रहा है, because institute ने जो theory answer बनाया, पहले लिया उसने basic principle ये होना चाहिए, फिर उसी को उन्होंने और explanatory material से पास्माट का नहीं बन रहा था, तो explanatory material से और data भर दिया, हवाल लगी किसाब, yes, no, let's freeze, third party के पास inventory, उसके सबूत कैसे मिलेंगे, you can go for external confirmation, दूसरा extreme inspection, बीच में other audit procedure, याद रखना है तो किसके अपसे, मैनत, मैनत कम करनी है तो, documents, ठीक है, मैनत और थोड़ी से बढ़ानी है, confirmation from other parties, और थोड़ी से मैनत बढ़ानी है, service auditor की report, third party के और की report, और बढ़ानी है, another auditor, और बढ़ानी है, attend कर लो, तीन पाच-पाच मार्ट के question थे, attending physical, attending physical verification, दूसरा, what if it is a, impractical, what if it is impractical, तीसरा ने पढ़ा, third party के पास है तो क्या करना चाहिए, बस समझे सब, quickly, सबसे पहले आज क्या पढ़ा था, core audit, process, फिर कौन से रिस्ती, 402, फिर कौन से था, 450, फिर क्या था, 500, क्या पढ़ा उसमें, expert, फिर क्या पढ़ा, 501, तीन बाते पढ़ी उसमें, attending physical verification, दूसरा, impractical है तो क्या, तीसरा, third party के पास है तो क्या, आराम से बैठके चीजों को mark करते जाओ, relax होके बैठो, ठीक है, और मैं जो सवाल पूछता जाओ, उसके जवाब आप सिर्फ देते जाब को जाना है, और मैं भावनाएं समझता हूँ, भावनाएं समझ के ही speed चलती है, जब start होता है तो एकदम aeroplane पर रहते हैं, फिर break के पास थोड़ा speed, slow करते हैं, फिर आने के बाद, ठीक है, आने के बाद फिर कुछ जोग कोख सुनाते हैं, फिर खापी क्या हो, ठीक है, ध्यान देंगे, अब नवेंबर 18 के RTP में आए, question बहुत ही प्यारा है, study material में दाला हुआ है, नवेंबर 16 के exam में आखरी बार पूछा गया था, देखा गया था इसको, नवेंबर 16 के exam में आखरी बार, नए study material में टपकना, practice manual में टपकना, फिर 18 के RTP में टपकना, एकदम due है, exam में टपकने के लिए, ड्यान देंगे, ना लिसन, सबको पता है, external confirmation procedure, yes, no, simple सा procedure होता है, third party को request जाता है, माननी मोहदा है, हमारे books में इतना balance है, आपके books में कितना balance है, यह बार, that is called external confirmation request, question यह है, इस request को सयार करते वक्त, कौनसे factors को दिमाख में रखना चाहिए, अब इसको याद रखने का तरीका अलग है थोड़ा सा, बहुत आसान, पहले मैं आपके दिमाग में fit करूँगा, कि एक external confirmation request दिखता कैसे है, generally company का letterhead होता है, क्या है अब, company का letterhead, common sense की बात है, ठीक है, generally आपको company का letterhead दिखेगा, relation किस की बीच में, company and third party, तो request कौन बेचता है, company, पर letterhead भी किसका होता है, company का, तो generally company का letterhead होता है या फिर blank होता है, तो डेटर से उठा रहे हैं, हम लोग किस से उठा रहे है, डेटर, हम लोग डेटर से, ठीक है, डेटर से, डेटर की information हम चाहते है, customer उसका address, subject confirmation request, उनको लिखते है, dear sir, our annual audit is being conducted by ABCN Associates, it is a regular audit procedure to ask for external confirmation, बदायो, this time your account is selected for external confirmation procedure, ठीक है, we have given balances and information as per our records, please write information as per your records in the cutout area, put it in the pre-printed envelope with tickets, Sam Tickets के साथ होता है, please put that in that and send directly to the auditor of the company, if you reply, we will also reply, when you will select our account for external confirmation, this is not going to affect our legal understanding, it is not going to affect any of our disputes, ये काम की चीज़ है, उसमें एकदम बहुत प्यार मुंबद एक प्लीज रिप्लाई कर दे, ये जो लेटर डिजाइन होता है, डिजाइन अउडिटर करता है, लेटर कैसा होगा, this is designed by auditor, but it is printed and sent by company, under our supervision, our control, बनाऊंगा मैं print to करेगा, मेरे instruction के हिसाब से, मेरे controls, मेरे supervise करता रहूँगा, मेरा control रहेगा पूरे procedure पर, जैसा मैं बोलूँगा वैसा होगा, now, balances, our records जाता है, ठीके, फिर, यहाँ पर signature आती है, साइन आती है, management के लोगों की, कोई भी बड़ा आदमी, MD, CEO, CFO, फिर यहाँ पर नीचे cut-out area आता है, please write balance as per your records, आपके इसाब से balance लिखिए, उसके लिए जगा छोड़ दी जाती है, पास समझ रहे सब, और आखरी में लिखा होता है, reply करना, मतलब reply करिए mandatory है, सिर्फ mismatch हुआ, तो reply करिए, यह भी लिखा होता है एक बाद, अब किकलिए आपको आपके दिमाग में letter feed करना है, इसिर्फ मैं को पहले बताओ, क्या दिखता है आपको, letterhead, पहले का दिखता है आपको, letterhead, फिर to customer, फिर subject, confirmation, request, फिर उसका paragraph की, please भेज़े, फिर information as per, our records, फिर क्या आता है, signature, फिर cutout area, उसमें आता है, reply भेजना चाहिए, compulsory है की, नहीं, अब सुनो, अगर आपके दिमाग में letter fit हो गया, तो सारे points fit हो जाएंगे, अब मैं इसको जोड़ता चला जा रहा हूँ, सुनिए, letterhead से आपके दिमाग में point आना चाहिए, we should think about layout and, ठीक है, layout and presentation, देख थोड़ा सा इधर चला गया, number one लिखा है लेकिन गलती से वहाँ चला गया, आपको पहला point click होना चाहिए, layout and presentation, letterhead को पढ़के पहला point आपको याद आना चाहिए, कि सबसे पहले we should think about layout and presentation of the letter, letterhead होगा, plain होगा, कितने pages होँगे, कितने paragraphs होँगे, जानकारी कैसे दी जाएगी, cut-out area कैसे होगा, इसके बारे में सोचो, बास समझ रहे हैं, फिर paragraph से आपके दिमार्ग में point आना चाहिए, management, encouragement, जितना जादा management, encouragement होगा, जितना जादा management हमको, management encourage करेगा, उतना जादा लोग reply करेंगे, इसलिए management, encouragement जरूरी है, फिर रहता है, information as per, our records, depend करता है, कौन से assertion को target कर रहे हैं, अगर आप existence को target कर रहे हैं, किसको, existence, तो data balance as per my record, अगर आप sales के occurrence को transaction, अगर आप बोल रहे हैं, तो आप dates के सब देंगे, ये date पे ये transaction हुआ था, आप confirm करिए, आपके कौन से देट पे कौन सा transaction हुआ हूँ, अगर मैं existence को target कर रहा हूँ, तो data का balance दूँगा, अगर मैं transaction के occurrence को ट्रांज कर रहा हूँ, तो transaction के details दूँगा, अगर मैं cutout को target कर रहा हूँ, तो आखरी transaction मेरे हिसाब से ये है, तुमारे हिसाब से क्या है बताओ, अगर मैं completeness को target कर रहा हूँ, तो total transaction for the year मेरे हिसाब से इतने है, total transaction आपके साब से कितने वो बताओ assertion पर depend करता है मैं कौन सी जानकारी लिख कर भेजूंगा what will be information as per my records बस समझ दें के सब यह इस पर भी depend करता है ability to confirm आप सामने वाले की ability to confirm है वहाँ पर जो बंदा बैठा है वो बेचार है graduate बंदा है tally लेके बैठता है वहाँ पर दिखता है closing balance closing balance ही वो confirm कर सकता है तुम बोलोगे balance को invoice wise बताओ पार्च लेक्ट के balance में कितने invoice का कितना amount यह बताओ यह तो उसका system देता ही नहीं है तो तुम पूछ कैसे सकते हो तो information पूछते वक्ट क्या सोचना चीए ability to confirm सामने वाले third party की ability है की नहीं confirm करने की अरे बात समझ रहें के साब quickly later date से कौन साब पहुण आँ चीए presentation and layout paragraph से management encouragement balance as per our books record as you say assertion to be targeted and ability to confirm of the third party signature से management authorization authorization जितनी higher authority sign करेगी लोग उसको seriously लेंगे उतने लोग जवाब देंगे बात समझ रहे है ठीक है फिर reply करना है की नहीं करना है risk of material misstatement अगर risk बहुत ज़्यादा है तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा रिपलाई चाहिए आपके books में कितना है और मज़दार करना है सिर्फ blank रखो अपना balance आपका balance कितना बताओ अगर आपको risk और भी ज़्यादा लग रही है तो अगर आपको लग रहा है risk ज़्यादा है तो go for positive confirmation request उसमें भी ज़्यादा है तो सिर्फ भेजो balance as per your books कितना है अपना balance उसको बताओ मत और अगर low risk है बहुत गलतियोंने कम चांसे से छोटे मुटे balance से फाल तू time pass मत करो negative confirmation request अब लेटर आपका लेटर आपका बन गया है तो सात्वा point है method of communication क्या बुला सब method of communication paper form भी allowed है electronic form भी ने अधर form professional ethics नहीं है कि previous auditor से communication होगा सिर्फ दो medium allowed है कौन से RPAD, hand delivery and RPAD, registered post acknowledgement due, worship, hand delivery ये दोचीज़ आओड है ये दोचीज़ आओड है इस a standards on auditing everything is allowed, paper form भी आओड है, electronic form भी आओड है, any other medium facts भी allowed है even that is allowed, e-post है तो वो भी आओड है, all the mediums are allowed, MCQ दाउस की उपर, ये आओड है और फिर आक्री में, prior experience यूज करो पिछले बार 200 लोग को भेजाता 20 रिपलाई आये थे इस बार 40 रिपलाई है 400 लोग को भेजना पड़ेंगा प्रायर एक्सपिरियेंस भी यूज करो वें डिजाइनिंग कन्फरमेशन रिक्वेस्ट अगर अब आप देखो मैंने बूला हर मेमोरी का भी एक तरीका है एक ही तरीका हर जेगा यूज नहीं करते हैं मैंने आपको अभी फ्लो टेक्निक समझाई है फ्लो टेक्निक समझाई कैसे पॉइंट्स को तोड़ देना आठ पॉइंट को चार चार में तोड़ देना वो भी याद रखने का तरीका है इसी से डिफिकल प्रोसियर पे जान वो भी याद रखने का तरीका है प्रैक्टिकल लाइफ में पहले कॉंट्रैक्ट बनता होंगा फिर यह बनता होंगा फिर यह बनता होंगा यह याद रखने का तरीका है and this is how you generate points आप points generate भी करते हो अब यहाँ पे मैंने आपको दिमाग में पहले original letter दाल जे letter ऐसा है बस उस यह बेंगे खिक्ली बता देगीं क्या क्या पढ़ा हम लोगो न है पहले क्या पढ़ हम लोगोन है पहले क्या पढ़ा हम लोगोन है Core Audit Process ठीकर चार्सो दो में हम लोगोन है पढ़ा Obtaining Understanding of the Service Organization 4 Plus 4 Correct वो हम लोगोने पढ़ा फिर हमने पढ़ा तो हमारा क्लास के अभी धाई घंटे हुए उसमें हमने देखा अभी हम लोग ब्रेक किते समय करेंगे झाल झाल